Welcome welcome, thumbs up करते रहिए ज़रा, जो चैट में है चैट पे बताते रहिए आप मुझे क्विकली। हाँ जी, जो जो यूट्यूब पे हमें देखने वाले दोस्त हैं वो क्विकली ज़रा हम वीडियोस को लाइक कर दें जी और अपने दोस्तों वगैरह के साथ शेयर भी कर दें क्विकली। मैं एक बारी खुद भी यूट्यूब प्ले करके देख लेता हूँ कि क्लास किस तरीके से चल रही है, परफेक्टली आप तक पहुँच रही है कि नहीं पहुँच रही है। हाँ जी यूट्यूब वालों जल्दी जल्दी आ जाओ मुन्ना, जल्दी जल्दी आ जाओ, क्योंकि आज हम पढ़ने वाले हैं थोड़े भयंकर वाले क्वेश्चंस, भयंकर वाले रेशियो एनालिसिस के क्वेश्चंस भी पढ़ेंगे और बढ़िया से हम बहुत सारे फॉर्मूलाज भी पढ़ेंगे, है ना भाई? क्यों भाई आ गए हैं जी? Very good very good, let's start rolling. चलिए पहले एक काम करते हैं, हम क्विकली ज़रा फॉर्मूलाज रिव्यू करें, आपसे कुछ बातें पूछूं बेटा। हाँ सही बात है, नदीम अंसारी कह रहे हैं जी क्लास जब आओगी तो पता लगूगा। बात तो सही है, नोटिफिकेशन आती है कि नहीं आती बताओ अरे जल्दी से बताओ ज़रा। मैं एक बारी क्विकली सभी लोगों को हम क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। कुछ बच्चे ऐसे हैं जो कि यूट्यूब पे अभी अभी ज्वाइन हुए हैं जिन्हें नहीं पता है कि क्या चल रही हैं, तो मैं आपको ये बता दूं कि E D U nine one dot O R G पे डिस्काउंटेड प्राइजेस पे हमारी क्लासेस अवेलेबल है और सिर्फ एफ एम की नहीं सभी सब्जेक्ट्स की, एडवांस अकाउंट्स की, ऑडिट की, एस एम की, ई I S की, सभी सब्जेक्ट्स की क्लासेस डिस्काउंटेड प्राइजेस पे अवेलेबल हैं। ग्रुप वन ग्रुप टू दोनों की क्लासेस हम लोग एफएम का फास्ट ट्रैक बैच लेकर आए हैं जिसकी हम ये क्लास ले रहे हैं। अप्रॉक्सीमेटली तीस दिन तक हम क्लासेस लेने वाले हैं, सिक्सटी सिक्सटी फाइव आवर्स के आसपास की बैच ड्यूरेशन रहेगी। इकोनॉमिक्स इसमें पूरे के पूरे सभी सब्जेक्ट्स, सभी स्टूडेंट्स को हम बोनस में दे रहे हैं, यानी इको के लिए हम आपसे कोई फीस नहीं चार्ज कर रहे हैं, लेकिन फिर भी हम आपको इको की क्लासेस प्रोवाइड कर रहे हैं। ऑल राइट, और इवैल्यूएटेड मॉक टेस्ट भी इसमें आपका एक होगा, यानी जिसमें मैं आपको टेस्ट पेपर भेजूंगा, आप मुझे सोल्यूशन भेजेंगे और मैं उसे चेक करके भेजूंगा, अपने कमेंट्स भेजूंगा। लास्ट कुछ अटेम्प्ट्स में जिन जिन बच्चों के पेपर्स पे मैंने कमेंट किया है कि I expect good marks और आप क्या क्या इंप्रूवमेंट करिए, जिन जिन बच्चों ने वो सारे काम किए हैं and they have actually got very good results out of it. तो आप एक बार ज़रूर चेकआउट करिए उन सभी बच्चों के वीडियोज़ भी और उन सभी बच्चों के रिजल्ट्स को भी जो हमसे पढ़े हैं। और जो बच्चे हमसे पढ़े हैं अगर वो अभी यूट्यूब वीडियो देख रहे हैं तो यूट्यूब वीडियो पे अपने कमेंट ज़रूर दें ताकि बाकी बच्चों को पता लगे कि आपके एक्सपीरियंसेस कैसे रहे हैं, कितने मज़े मज़े में हमने पूरे सब्जेक्ट्स को इतनी डेप्थ में पढ़ लिया है। चलिए आ गए हैं भैया, यूट्यूब वाले भी आ गए हैं और साथ ही साथ हमारे जो बैच के अंदर एनरोल्ड स्टूडेंट्स हैं वो भी आ गए हैं, बैच वालों को भी मिल लेते हैं। चंदना, मोहित माही, विक्रम झा, शुभम वर्मा, आशीष जोशी, धर्मेश शर्मा, उत्कर्ष नागर, कीर्ति, अफरोज़, नदीम, निशिता, आयुष, वैभव, वैभव स्माइल कर। आ, ये ये ऐसे ही बैठता है, पता नहीं। सब ठीक है बेटे, सब ठीक है ना गांव में? बोलो हाँ या ना।
चलो बहुत ही बढ़िया। और यूट्यूब वालों, तुम्हारी वीडियो अभी तक लाइक क्यों नहीं हो रही? इतने मुफ्ती बच्चे हैं ना, इतने भयंकर मुफ्ती। मतलब चैप्टर मैं आज, मैं इसके बाद से यूट्यूब पे वीडियो ही नहीं दूंगा ये वाली रेशो मैं फिर इंटरनली बैच में ही पढ़ाऊंगा, जब तुमसे लाइक ही नहीं हो रहा, बताओ। ठीक है जी, very good very good Ayesha, very good. चलिए आयशा आ चुकी हैं। आयशा बता रही हैं पहली तीन क्लासेस मैंने यूट्यूब से ली हैं, अभी मैं ऐप के थ्रू। और मैं एक बात कहूँ, ऐप के थ्रू जो एक्सपीरियंस है ना वो वंडरफुल एक्सपीरियंस है। जो बच्चे हमारे सामने बैठे हैं, जिनके भाई देखो जिसका कैमरा खुला है मैं उन्हीं बच्चों को देख पाता हूँ, तो खूब भयंकर मज़े से बच्चे पढ़ते हैं। हर्ष, मैं ना आपसे बात करूँगा क्लास के एंड में। I hope आप लोगों को पता है कि मैं क्लास के एंड में रुक जाता हूँ और काफ़ी देर तक हम गप्पे लगाते रहते हैं, एंड तक भी बहुत सारे बच्चे बचे रहते हैं जो हमसे बात करते रहते हैं। चलिए Riya Raj, welcome welcome welcome. और लाइक रेशियो अभी भी सौ परसेंट नहीं है। देखो मैं एक बात पहले ही बता दूं यूट्यूब वालों कि जो लाइक रेशियो है ना वो प्रोपोर्शनल है आपके मार्क्स के, तो अब ज़रा ध्यान रख लेना अपना, ठीक है जी। एक ना वो वो बाबा बंगाली के पर्चे नहीं आते कि जिसने तीन लोगों को आगे नहीं पास किया उसके साथ आज शाम तक कुछ बुरा हो जाएगा। <laughs> लग रहा है वो रखना पड़ेगा मुझे कुछ, तभी मानोगे बेटा, ठीक है जी। चलिए वेरी गुड। सीरियल की आ जाएगी, जल्दी से जल्दी आ जाएगी जिन बच्चों की नहीं आई है। रेशियो एनालिसिस के नोट्स टेलीग्राम पर डाल दीजिए, लास्ट थ्री क्लासेस वहीं से कर रहा हूँ, अभी तक अपलोड नहीं हुए हैं। प्लीज़ टेलीग्राम पे नोट ज़रूर आ जाएंगे आपके, आज आज पक्का पक्का आ जाएंगे, आज से ज़्यादा लेट नहीं करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। मुझे लगता है जितना हो गया बच्चों के आ गए हैं बच्चे, अब स्टार्ट कर देना चाहिए हमें। मैं थोड़ी सी क्विक रिवीजन आपको करा देता हूँ और मैं अपनी रिकॉर्डिंग भी स्टार्ट कर देता हूँ उन बच्चों के लिए जो बाद में रिकॉर्डिंग देखने वाले हैं। Welcome CA intermediate के एफएम के स्टूडेंट्स, ये है fast track batch. Fast track batch में हम पढ़ रहे हैं रेशियोज। आइए अब हम रेशियोज में क्विकली आगे पढ़ना स्टार्ट करें। कुछ फॉर्मूलाज मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, जिनमें से बहुत सारे फॉर्मूलाज आप अपने आप रिव्यू भी करके आ चुके हैं। और अब हम चैप्टर के मिड पड़ाव को पार कर रहे हैं। आज मैं बहुत बढ़िया बढ़िया वाले भयंकर वाले क्वेश्चंस भी कराने वाला हूँ जो एग्जाम लेवल और उससे भी ऊपर के लेवल्स हैं, ताकि अगर आप वो दो चार क्वेश्चन कर लेते हैं तो आपका कॉन्फिडेंस बन जाता है, आप एग्जाम में अच्छे से क्वेश्चन मैनेज कर पाते हैं। हम बहुत सारी रेशियोज़ पढ़ चुके हैं, जिन रेशियोज़ को मैं ऑलरेडी रिवाइज करा चुका हूँ, मैं उन्हें दोबारा अभी हाथ नहीं लगाने वाला हूँ। आज के सेशन में आज के सेशन में सर जी आप क्या पढ़ाने वाले हो? कुछ रेशियोज़ जो हमारी बची हुई थी एंड में, वो मैं एक बारी जल्दी से कवर करा देता हूँ नोट्स में से ही, और फिर हम आगे पढ़ना स्टार्ट करेंगे। देखिए यहाँ पे हम आ चुके हैं अर्निंग पर शेयर पे। ज़रा क्विकली नोट्स अपने निकाल लीजिए। ये पेज नंबर हमारे नोट्स में 3.6 है, अर्निंग पर शेयर। देखिए दोस्तों, अर्निंग पर शेयर क्या होती है? अर्निंग पर शेयर मतलब एक इक्विटी शेयर ने क्या कमाया। देखिए अर्निंग पर शेयर, शेयर तो प्रेफरेंस भी होता है, बट शेयर प्रेफरेंस शेयर की अर्निंग को ईपीएस नहीं कहते। ईपीएस किस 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 शेयर की अर्निंग को कहते हैं, क्विकली बताओ।
इक्विटी शेयर होल्डर्स की अर्निंग को। तो इसमें क्या देखा जाता है? रेजिडुअल अर्निंग। रेजिडुअल अर्निंग मतलब होती है ई ए ई एस, लिखो इसके साथ। रेजिडुअल अर्निंग कौन सी अर्निंग होती है बेटे? ई ए ई एस। याद है ई ए ई एस में किसे बोलता हूँ? ई ए ई एस मतलब होता है earning available to equity shares, और उसे आप डिवाइड करते हो नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स से। उसे आप डिवाइड कर देते हो किससे? नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स से। तो जब आप ई ए ई एस को नंबर ऑफ इक्विटी शेयर से डिवाइड कर देते हो तो आपके पास पर शेयर अर्निंग आ जाती है। आपके पास क्या आ जाती है दोस्तों? पर शेयर अर्निंग आ जाती है। Is it clear? Perfect perfect perfect. अब हम बात करते हैं डिविडेंड पर शेयर की। बेटा डिविडेंड पर शेयर क्या होता है? जितनी अर्निंग की है उसमें से कितना हिस्सा बांट दिया। याद करो मैंने ना आपको एक दिन एक स्टेटमेंट बनवाई थी, इनकम स्टेटमेंट, और मैंने बोला था कि इसे ना अभी एंड में कंप्लीट कराऊंगा मैं, मैंने ऐसा कह दिया था। याद आया आपको ये? कितने बच्चों को याद है वो इनकम स्टेटमेंट वाली बातचीत? सर मुझे तो याद है, ये वाली स्टेटमेंट याद है। तो मैंने आपको एक बात बोली थी कि देखिए जो earning available to equity shares होती है उसमें से कुछ पैसा इक्विटी डिविडेंड में बांट दिया जाता है, कुछ पैसा इक्विटी डिविडेंड में बांट देते हैं, और जो बचता है वो रिटेन्ड अर्निंग होती है। रिटेन्ड अर्निंग का मतलब होता है जो कंपनी ने पैसा कमाया लेकिन शेयर होल्डर्स को नहीं बांटा, अपने पास ही रख लिया। मैंने क्या कहा, कौन सा पैसा होता है बेटे? जो कंपनी ने पैसा कमाया लेकिन बांटा नहीं शेयर होल्डर्स को, लेकिन शेयर होल्डर्स को बांटा नहीं। तो ई ए ई एस, अब ध्यान से समझिए, इसी के साथ लिख भी लीजिए। ई ए ई एस को जब आप नंबर ऑफ शेयर्स से डिवाइड कर देते हैं ना, नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स से, जब आप इसे नंबर ऑफ इक्विटी शेयर से डिवाइड कर देते हैं आप ई पी एस पे पहुंच जाते हैं, earning per share. Earning per share मतलब एक शेयर पे कितना कमाया। और जब हम बात करते हैं इक्विटी डिविडेंड की, तो जब आप इसे divide by number of equity shares कर देते हैं तो आपके पास डिविडेंड पर शेयर आ जाता है। कौन आ जाता है? Dividend per share. अच्छा एक बात हो, अर्निंग पर शेयर और डिविडेंड पर शेयर में क्या अंतर है, जल्दी से मुझे बताओ, बोलिए मुझे क्विकली बताओ। ईपीएस में और डीपीएस में क्या अंतर है? ईपीएस का मतलब है कंपनी ने क्या कमाया शेयर होल्डर्स के लिए, और डीपीएस का मतलब है कंपनी ने क्या दिया शेयर होल्डर को। दोनों में अंतर है, है ना? तो एक्चुअली में एक बच्चे ने बड़ी अच्छी बात लिखी है, पता है क्या लिखा है उसने? कहा EPS minus DPS is equal to retained earning per share. बोलो ये बात आपको समझ आई? ईपीएस मतलब टोटल कितना कमाया। मानो एक शेयर पे दस रुपए कमाए, दस रुपए में से तीन रुपए दे दिए डिविडेंड में, तो बचे कितने? सात रुपए। सात रुपए पर शेयर रिटेन हो रहे हैं। सात रुपए पर शेयर क्या हो रहे हैं? रिटेन। आपको पता है कि general fundamental valuation of shares में ये कहा जाता है कि अगर सात रुपए कंपनी ने रिटेन कर लिए तो शेयर की वैल्यू मार्केट में सात रुपए बढ़ जानी चाहिए। बताओ ऐसा क्यों? आशुतोष सोच के बताओ क्यों? आशुतोष प्रधान बताओ।
क्योंकि जितना आपकी रिटेन्ड अर्निंग बढ़ गई, इसका मतलब कंपनी ने वो पैसे कमाए हैं लेकिन आपको बांटे नहीं, आपको नहीं बांटे तो अपने पास रख लिए, जब अपने पास रख लिए तो कंपनी उसे री इन्वेस्ट करेगी, तो अल्टीमेटली कंपनी की वैल्यू बढ़ गई। जब कंपनी की वैल्यू बढ़ गई तो हर शेयर होल्डर के शेयर की भी तो वैल्यू बढ़नी चाहिए। बेटा एक्चुअली में कंपनी शेयर की वैल्यू क्या है, आप मुझे सोचकर बताओ, एक शेयर की वैल्यू क्या है? कंपनी का वो हिस्सा है। अब अगर कंपनी की वैल्यू बढ़ेगी तो हिस्सा भी तो बढ़ेगा। आप ऐसे सोचो, एक पिज्ज़ा है, अब पिज्ज़ा में मान लो छः लोग खा रहे हैं तो सबको एक एक स्लाइस मिलेगा। अब अगर बड़ा पिज़्ज़ा होगा, पिज़्ज़ा बड़ा हो जाएगा तो सबका स्लाइस भी तो बड़ा हो जाएगा। स्लाइस भले ही छः रहेंगे लेकिन सबको ज़्यादा अब ज़्यादा पिज़्ज़ा मिलेगा। बोलो यस और नो? वही वाली बात है, शाबाश। तो चलिए हम आगे देखते हैं। तो मैंने अभी आपको ये पढ़ाया था ईपीएस और फिर डीपीएस। डीपीएस का मतलब डिविडेंड पर शेयर, यानी total equity dividend divide by number of equity share. अच्छा एक बात मैं आपको और बता दूं, ये दोनों के दोनों जो वैल्यूज हैं ये स्पेसिफिक टू इक्विटी शेयर्स निकाली जाती हैं, ये प्रेफरेंस शेयर के लिए नहीं निकाली जाती। दोबारा बोलो, ये दोनों जो वैल्यूज निकाली जाती हैं किसके लिए निकाली जाती हैं? इक्विटी के लिए निकाली जाती हैं, किसके लिए नहीं निकाली जाती? प्रेफरेंस के लिए नहीं निकाली जाती है। ठीक है जी। पीई रेशियो, पीई रेशियो कि बहुत सारे लोग अलग अलग इंटरप्रिटेशन देते हैं, पर जो मैं आपको इंटरप्रिटेशन दे रहा हूँ प्लीज़ इसे याद जरूर रखिएगा। पीई रेशियो का मतलब होता है market price of the share upon earning per share. मैं इसे ऐसे समझाता हूँ कि शेयर की एक रुपये की अर्निंग के लिए आप कितने रुपए देने को तैयार हो, लिखो, फिर समझाऊंगा भी सही। ये रेशियो क्या बताती है, यानी एक रुपये की अर्निंग के लिए शेयर होल्डर्स कितने रुपए देने को तैयार हैं, यानी एक रुपये की अर्निंग के लिए शेयर होल्डर कितने रुपए देने को तैयार हैं। सर ये क्या बात हुई? मैं एक बात को लॉजिकली समझाता हूँ, ज़रा ध्यान से देखना। अगर मैं आपको ये कहता हूँ, इधर सुनो प्लीज़, प्लीज़ सुनो। अगर मैं आपको ये कहता हूँ कि शेयर का मार्केट प्राइस चल रहा है दो सौ रुपये और शेयर की अर्निंग पर शेयर है दस रुपये, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि दस रुपये कमाने के लिए आपको दो सौ रुपये का शेयर खरीदना पड़ेगा। आज शेयर मार्केट में कितने का है? अर्पित गुप्ता बताओ जरा, आज शेयर मार्केट में कितने का है बताइए जरा। अमित नेगी, राघवेंद्र इंद्रमुखी, नमन छाबड़ा, जल्दी बताइए। नयन गुप्ता जल्दी बताइए। अगर आज मैं ये कहता हूँ कि शेयर दो सौ रुपये का बिक रहा है दस रुपये कमाने के लिए, तो अगर मैं शेयर खरीदता हूँ, मैं कंपनी को दो सौ रुपये दूंगा या मैं जिससे री रीसेल में भी खरीदूंगा, स्टॉक एक्सचेंज में भी खरीदूंगा, तो मैं दो सौ रुपये दूंगा और मैं शेयर खरीदूंगा और उस शेयर पे मैं दस रुपये कमाऊंगा। तो यानी दस रुपये कमाने के लिए मैं दो सौ रुपये दे रहा हूँ, तो पर एक रुपया कमाने के लिए मैं कितने रुपये दे रहा हूँ? मुझे एक बात बताओ, मैं बीस रुपये दे रहा हूँ, बीस रुपये दे रहा हूँ एक रुपया कमाने के लिए। क्या आपको बात समझ आई?
मेरी बातें आपको समझ आई? मतलब मैंने क्या कहना चाहता हूँ, मैं बीस रुपये दे रहा हूँ एक रुपया कमाने के लिए, मैं आपको ट्वेंटी रुपीज़ दे रहा हूँ एक रुपया कमाने के लिए। बोलिए बातें क्लियर हो गई आपको? कितने बच्चों को समझ आ गया? तो ये रेशियो एक्चुअली में इसे ऐसे ही समझना चाहिए। पी रेशियो क्या है? पी रेशियो का मतलब है कि क्योंकि डिनोमिनेटर जब आप इसे काटोगे तो डिनोमिनेटर में वन छोड़ोगे ना, तो डिनोमिनेटर में वन छोड़ने का मतलब है कि एक रुपया कमाने के लिए कंपनी में कितने पैसे लगाने को आप तैयार हो। इसका मतलब है कि शेयर होल्डर या मार्केट इन जनरल एक रुपये की अर्निंग के लिए बीस रुपये लगाने को तैयार है इस कंपनी पे, इस पर्टिकुलर कंपनी पे। अब वो ऑब्वियसली आता है कंपनी टू कंपनी डिफर कर सकता है, अलग अलग कंपनियों के लिए अलग अलग हो सकता है ना। एक होती है तो इसी को हम बोलते थे पीई रेशियो, इस रेशियो को हम क्या बोलते थे? PE ratio. अब एक होती है dividend yield ratio. Dividend yield का मतलब पता है क्या है? अच्छा देखो, डिविडेंड पे आउट का मतलब अलग है। अब मैं तीन बातें बताऊंगा, ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से सुनना, क्योंकि इसमें कंफ्यूजन होती है और इसकी वजह से बच्चे गलत क्वेश्चन करके आते हैं। क्योंकि ना पता है दिक्कत क्या है, ये ये सारी बातें ना इकट्ठी करके नहीं पढ़ाई जाती कभी भी, इसीलिए बच्चों को कंफ्यूजन रहती है। अब जो मैं लिखवा रहा हूँ मेरे साथ साथ लिख लेना, किसी एक नई स्पेयर शीट पे लिख लेना, ठीक है जी। मानो कि फेस वैल्यू ऑफ शेयर क्या है, मानो कि शेयर की फेस वैल्यू है दस रुपये, ठीक है, और मार्केट प्राइस ऑफ शेयर क्या है, मतलब शेयर मार्केट में कितने का बिक रहा है। मान लो कि शेयर मार्केट में बिक रहा है एक सौ बीस रुपये का, दस रुपये की फेस वैल्यू है, लेकिन मार्केट में कितने का बिक रहा है, एक सौ बीस रुपये का। बोलिए बातचीत समझ आई आपको नहीं क्या कहा? और कंपनी की अर्निंग पर शेयर कितनी है, कंपनी की अर्निंग पर शेयर है मान लो पाँच रुपये। अब मैं आपको तीन अलग अलग बातें बताऊंगा जो तीनों डिविडेंड के बारे में होंगी और तीनों आप लोगों को आज से पहले तक एक एक जैसी लगती होंगी, इसलिए मैं इसे इस तरीके से लिखवा रहा हूं डिविडेंड के कॉन्सेप्ट को। सुनो, मान लेते हैं कि इस कंपनी ने डिविडेंड पे किया है तीन रुपए का। मान लेते हैं इस कंपनी ने डिविडेंड कितने का पे किया, तीन रुपए का। दोबारा सुनो मेरी बातों को, जरा ध्यान से सुनो। <clears throat> कंपनी ने तीन रुपए का डिविडेंड दिया है, दस रुपए की फेस वैल्यू है, एक सौ बीस रुपए का मार्केट प्राइस है और ईपीएस है पांच रुपए। सारी बातें क्लियर है, राइट? सुनो, अब मेरा पहला सवाल आपसे, भाई कंपनी ने तीन रुपए का डिविडेंड दिया तो जब आप बोलोगे ना डिविडेंड डिक्लेयर कितना किया है, तो आप उसे बोलोगे थर्टी परसेंट। थर्टी परसेंट क्यों बोलोगे? क्योंकि डिविडेंड डिक्लेयर जब किया जाता है तो फेस वैल्यू के हिसाब से किया जाता है। डिविडेंड जब भी डिक्लेयर किया जाता है तो याद लिखिएगा, लिखिए इसके साथ, dividend is always declared, dividend is always declared on face value, यानी three by ten into hundred is equal to thirty percent. Three by ten into hundred is equal to thirty percent. ठीक है जी। अब अगर मार्केट प्राइस देखोगे तो एक बात बताओ, मार्केट प्राइस एक सौ बीस रुपये, हमने तीन रुपये का डिविडेंड कमाया, तो डिविडेंड का यील्ड कितना है? एक इन्वेस्टर है, एक बात बताओ, एक इन्वेस्टर है, उसने जब शेयर खरीदा है तो उसने शेयर दस रुपये का खरीदा है कि एक सौ बीस रुपये का खरीदा है? मुझे क्विकली बताओ, मार्केट में प्राइस कितना चल रहा है शेयर का? एक सौ बीस। तो अगर आप एक इन्वेस्टर हो, आपने इस शेयर को खरीदा तो आपने कितने में खरीदा है? एक सौ बीस रुपये में खरीदा है। तो आपकी जेब से तो एक सौ बीस रुपये इन्वेस्टेड है, तो आप एक सौ बीस रुपये पे तीन रुपये कमा रहे हो। कंपनी कह रही है थर्टी परसेंट डिविडेंड। सुनो बेटा, अखबार जब आप पढ़ोगे सुबह उठते ही और आप अखबार खोलोगे, लिखा हुआ आएगा अरे वाह थर्टी परसेंट डिविडेंड। आप सोचोगे अच्छा एक सौ बीस रुपये पे थर्टी परसेंट है, नहीं, thirty percent is always declared on the face value. जब भी डिविडेंड डिक्लेयर होता है हमेशा किस पे होता है डिविडेंड या इंटरेस्ट जब भी होता है तो किस पे कैलकुलेट होता है? फेस वैल्यू पे, जो कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से। कंपनी कहती है भाई हमने तो दस रुपये का शेयर बेचा हुआ है, दस रुपये के हिसाब से बताएंगे, लेकिन आपकी डिविडेंड की यील्ड कितनी है? अब इस वर्ड को सुनो, डिविडेंड यील्ड। तो जब डिविडेंड यील्ड होती है तो उसका मतलब होता है dividend per share upon market price of the share into hundred. तो आपकी डिविडेंड यील्ड कितनी है? तो आपकी डिविडेंड यील्ड है तीन रुपये अपॉन एक सौ बीस इंटू हंड्रेड। बताओ ज़रा कितना आ रहा है, क्विकली बताओ। Two point five, three divide by एक सौ बीस into hundred, two point five percent. तो आपको डिविडेंड यील्ड मिल रही है टू पॉइंट फाइव परसेंट। लेकिन वहीं पर जब ईपीएस के हिसाब से डिविडेंड को देखा जाता है तो उसे बोला जाता है dividend pay out. Dividend pay out ratio का मतलब होता है डीपीएस अपॉन ईपीएस, यानी तीन बाय पाँच इंटू हंड्रेड यानी सिक्सटी परसेंट। तो I hope इस तरीके से अब आप कभी भी नहीं भूलोगे कि वो क्वेश्चन में क्या कह रहा है। वो क्वेश्चन में डिविडेंड रेट दे रहा है तो वो फेस वैल्यू पे कैलकुलेट कर रहा है, डिविडेंड यील्ड दे रहा है तो वो मार्केट प्राइस पे कैलकुलेट कर रहा है, और डिविडेंड पे आउट दे रहा है तो वो ईपीएस पे कैलकुलेट कर रहा है। क्या ये तीनों बातें आपको समझ आ गई मैंने क्या कहा? बोलिए, क्लियर हो गई बातें? Is it clear? Good. तो अब I hope कि इसमें और एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं, बात समझ आ गई आपको। क्योंकि अभी तक क्या था, आप ना इन चीज़ों में कंफ्यूज हो जाते थे कि वो क्या बोल रहा है। जब भी वो बोलेगा ना डिविडेंड पे आउट, तो याद रखना वो ईपीएस को बेस लेके ले बता रहा है, और जब भी वो बोल रहा है डिविडेंड यील्ड तो वो मार्केट प्राइस को बेस लेके बता रहा है, और जब भी वो कह रहा है डिविडेंड, सिंपल डिविडेंड का रेट दे रहा है, डिविडेंड is declared, तो वो फेस वैल्यू को बेस लेके बता रहा है। यानी ये होता है dividend upon face value into hundred.
डिविडेंड डिक्लेयर जो होता है, ठीक है जी। अब एक सवाल है, डिविडेंड यील्ड का क्या मतलब है? एक बच्चा ये मुझसे पूछ सकता है कि भाई डिविडेंड यील्ड का मतलब क्या है सर? बेटा डिविडेंड यील्ड का मतलब है आपने जितना पैसा बिजनेस में लगाया हुआ है, कंपनी में लगाया हुआ है, उस पर कितने परसेंट का आप डिविडेंड उपजा रहे हो, उस पर कितने परसेंट का डिविडेंड उपज रहा है। उपज रहा है मतलब एक ऑब्वियस सी बात है, एक बात हो, आपने एक शेयर खरीदा हुआ है एक सौ बीस रुपये का, वो तीन रुपये का डिविडेंड दे रहे हो, तो आप क्या बोलोगे मेरी रिटर्न रेशियो क्या है, मुझे उस पैसे पे क्या मिल रहा है? यील्ड का मतलब क्या है? आपकी एक ज़मीन है, ज़मीन पे आपने कितनी खेती करी, उससे कितनी आपने यील्ड वर्ड अपनी ज़िंदगी में पहली बार कब पढ़ा था? आपने यील्ड अपनी ज़िंदगी में पहली बार तब पढ़ा था जब आप छठी क्लास में थे, आपने एग्रीकल्चरल यील्ड के बारे में बात करी थी। क्या था? बढ़ाया जाता ना यील्ड, कितनी यील्ड होती है कि कितनी ज़मीन पे कितनी गेहूं उगाई आपने, that becomes your yield. ऐसे ही अगर मैंने एक सौ बीस रुपये लगाए तो उस एक सौ बीस रुपये में मैंने क्या कमाया, तीन रुपये का डिविडेंड, तो तीन रुपये अपॉन एक सौ बीस इंटू हंड्रेड, यानी मैंने उस शेयर पे एक सौ बीस रुपये लगाए और उस पर तीन रुपये कमाए, तो ये मेरी डिविडेंड यील्ड है ढाई परसेंट, टू पॉइंट फाइव परसेंट का डिविडेंड आ रहा है उस कंपनी से। बोलिए बातें क्लियर हो गई जी? हाँ, पैदावार कितनी है, बिल्कुल ठीक कह रहे हो आप। चलिए आगे देखते हैं। तो डिविडेंड यील्ड में डिविडेंड ऊपर आता है लेकिन नीचे मार्केट प्राइस आता है, ठीक है जी। अभी book value by market value ये, ये बाद में पढ़ेंगे, पहले हम क्वेश्चंस पे चलेंगे। यहाँ तक की बातें क्लियर है, कॉन्सेप्ट क्लियर है अभी तक के? थम्स अप कर दो जरा जल्दी से, बोलिए जी। यूट्यूब वालों जरा वीडियो जल्दी से लाइक कर दो और एक बारी चैट में यस लिख दो अगर अभी तक के कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर चल रहे हैं तो, बिल्कुल सही चल रहे हैं तो जल्दी से जल्दी से एक बारी यस लिख दो चैट पे सब लोग। चलिए आइए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सर आज कोई ऐसा भयंकर क्वेश्चन कराओ जो हमारी दुनिया ही बदल दे। ठीक बात है बेटा, बिल्कुल ठीक कह रहे हो आप। आज हमने ऐसे ही क्वेश्चन पढ़ने हैं जो आपकी दुनिया ही बदल दे। मतलब अब थोड़े भारी वाले पढ़ेंगे, बच्चों बच्चों वाले हो गए बहुत, अब आप बड़े हो गए हो, है ना। चलिए सर जी हमें भारी क्वेश्चन चाहिए। हमने 26 वगैरह तो लास्ट क्लास कर लिए थे, राइट? ये वाले सारे के सारे क्वेश्चन हमने कर लिए थे अच्छे से। चलिए देखिएगा question number thirty, please come to question number thirty quickly. आइए जी भारी क्वेश्चंस करने चलते हैं। अब हम क्वेश्चन नंबर थर्टी पढ़ने लगे हैं, प्लीज़ ध्यान दीजिएगा।
Book value per share is rupees forty. Book value मतलब बैलेंस शीट के अकॉर्डिंग एक शेयर की वैल्यू चालीस रुपये है, इसका मतलब फेस वैल्यू नहीं है, बुक वैल्यू में रिटेन अर्निंग वगैरह सब आ जाती है उसकी, ठीक है जी। इनकी वेरिएबल कॉस्ट है sixty percent. Average collection period, बेटे कलेक्शन पीरियड मतलब डेटर वेलोसिटी। अच्छा, इनकी फाइनेंशियल लिवरेज भी गिवन है, अभी आपको ये मैंने नहीं पढ़ाई है फाइनेंशियल लिवरेज, क्योंकि लिवरेज चैप्टर इसके बाद हम पढ़ने वाले हैं, बट उसने उसका फॉर्मूला दे दिया है E B I T upon E B T. बेटा फाइनेंशियल लिवरेज का क्या फॉर्मूला दे दिया उसने, E B I T upon E B T. Earning per share already दे दी, यानी ई पी एस हमें ऑलरेडी पता है। Current ratio, current asset to stock की रेशियो पता है, एसिड टेस्ट रेशियो पता है, स्टॉक टर्नओवर की रेशियो पता है, total liability to net worth की रेशियो पता है। टोटल, अब देखो यहाँ पे ना एक बात आपको देखनी पड़ेगी, टोटल लायबिलिटी नेटवर्थ की कितनी है, 2.75 टाइम्स। अब यहाँ पे ये दिक्कत होती है कि total liability total of liability column है, ये सिर्फ एक्सटर्नल लायबिलिटीज़ है। अब मैं एक बात आपको यहाँ पे समझाना चाहूँगा, ये सुनना पहले। जब हम बैलेंस शीट बनाते हैं ना बेटे, तो बैलेंस शीट में एक आता है इक्विटी शेयर होल्डर फंड्स, एक आता है प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, इन दोनों को ऐड करके यूजुअली हम बोलते हैं इक्विटी, है ना। अब इसके साथ आती है डेट, डेट होती है लॉन्ग टर्म, और फिर आती है करेंट लाइबिलिटी। अब ज़रा ध्यान से सुनना, एक होता है टोटल ऑफ लाइबिलिटी साइड, इसे भी टोटल लाइबिलिटी बोलते हैं, कई लोग इसे भी टोटल लाइबिलिटी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि ये तो लाइबिलिटी है नहीं, ये तो मालिकों का पैसा है। अब मैं आपसे दो सवाल पूछ रहा हूँ, ज़रा ध्यान देना, दोनों में कंफ्यूजन होगी, प्लीज़ ध्यान से सुनना। इक्विटी में मालिकों का पैसा होता है, चाहे वो सगे मालिक हो चाहे वो कज़न मालिक हो, याद है सगे मालिक कौन से होते हैं, जल्दी बताओ, इक्विटीज। और कज़न मालिक कौन होते हैं, प्रेफरेंस। इन दोनों का पैसा कंपनी में लगा हुआ है, बिजनेस में लगा हुआ है, लेकिन ये दोनों एक्सटर्नल लोग हैं, ये तो बाहर वाले लोग हैं, जब कंपनी डूबेगी इन्हें पैसा वापस करना पड़ेगा या इनका कुछ समय बाद पैसा वापस करना होता है। तो अब ना कब बहुत सारे क्वेश्चंस में आपको ये कंफ्यूजन हमेशा बनी रहेगी कि जब वो बोलता है टोटल लायबिलिटी, तो वो लॉन्ग टर्म लायबिलिटी और शॉर्ट टर्म लायबिलिटी को ऐड करके बता रहा है या टोटल ऑफ लायबिलिटी साइड बता रहा है। ये क्वेश्चन को खंगालने पे ही पता लगता है, ऐसे सीधा लिखने से कभी भी नहीं पता लगेगा। मैं आपको दोबारा बोल रहा हूँ, मैं क्या बोल रहा हूँ, अगर क्वेश्चन कह रहा है टोटल लायबिलिटी दो करोड़ है, तो अब आपको ये, ये बात कभी भी क्लियर एकदम देखते ही प्राइमा फेसिया नहीं हो सकती कि ये जो दो करोड़ है, ठीक है जी, ये इन सब का टोटल है, यानी टोटल ऑफ लायबिलिटी साइड है या टोटल ऑफ लायबिलिटीज है। क्योंकि हमारे जो क्वेश्चन बनते हैं वो थोड़ी सी गलत इंग्लिश के साथ ही बनते हैं हमेशा, कभी भी परफेक्ट इंग्लिश के साथ इंस्टीट्यूट पेपर नहीं बनाता। वैसे उसे लिख, अगर वो ये दो करोड़ इसको बोलना चाहता है तो पता है उसे क्या लिखना चाहिए, उसे लिखना चाहिए टोटल ऑफ लायबिलिटी साइड।
या फिर बोलना चाहिए इक्विटी एंड लाइबिलिटीज, क्योंकि ये इक्विटी है ये लाइबिलिटीज है, तो या तो इक्विटी एंड लाइबिलिटी बोलना चाहिए या बोलना चाहिए टोटल ऑफ लाइबिलिटीज साइड। पर कभी कभी क्वेश्चन खेल जाता है। तो इन जनरल, इन जनरल अगर क्वेश्चन कुछ नहीं कहता, अगर क्वेश्चन कुछ नहीं कहता तो हम यूजुअली ज़्यादातर जगहों पे टोटल लाइबिलिटी का मतलब मानते हैं इन दोनों का सम। बोलो आपको मेरी बात समझ आ गई कॉन्सेप्ट? अच्छा बात हो, अभी तो वो क्वेश्चन के साथ क्लियर होगी, पर आपको प्रॉब्लम समझ आ गई कि प्रॉब्लम क्या है, उसका हल तो क्वेश्चन में मिलेगा, बट प्रॉब्लम समझ आ गई आप सबको? बताओ जरा। शाबाश, चलिए आगे देखते हैं फिर। अब वो हमें कहता है सुनिए, long term loan interest, interest का लोन है बारह percent, net profit to sale है टेन परसेंट, करंट रेशियो है थ्री। बेटा एक बात बताओ, अगर मुझे करंट रेशियो पता है, अगर मुझे एसिड टेस्ट रेशियो पता है, अगर मुझे करंट एसेट टू स्टॉक पता है, तो ये तीनों रेशियो एक ही तरफ हिंट कर रही हैं। और तो और मुझे नेट वर्किंग कैपिटल भी पता है, तो उससे करंट एसेट करंट लाइबिलिटी दोनों आ जाएंगी, उससे मैं ये सब भी सॉल्व कर सकता हूँ। बोलो हाँ या ना? मैं आपको एक बात हूँ, मुझे इस क्वेश्चन में सबसे पहले किस किसको हिट करने की सूझ रही है? इन पॉइंट्स को देखो, इसको, इसको, इसको और इसको, क्योंकि ये चारों पॉइंट्स एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। इन चारों पॉइंट्स को मैं पहले अगर सॉल्व करूंगा तो मैं इजीली क्वेश्चन कर सकता हूँ। बोलिए हाँ या ना? और उसके बाद मुझे फिक्स एसेट टर्नओवर पता है, तो अगर मुझे सेल मिल गई तो उससे मैं फिक्स एसेट निकाल लूँगा, उससे बैलेंस शीट मेरी बननी स्टार्ट हो जाएगी। बोलिए बातचीत समझ आ रही है आपको, मैंने क्या कहा? Can we start? चलिए अपन लोग स्टार्ट कर लेते हैं इस क्वेश्चन को पूरा सॉल्व करना। सुनिए सॉल्यूशन, ये था हमारा सॉल्यूशन नंबर थर्टी। क्वेश्चन ने हमसे मांगा क्या क्या है, ज़रा ये भी तो देख लें हम। क्वेश्चन ने मांगा है प्रिपेयर करो P and L account and balance sheet. मैंने आपको यही कहा था ना, अगला स्टेप क्या होगा। कल तक हम क्या पढ़ रहे थे? कल तक हम वो क्वेश्चन पढ़ रहे थे जो बैलेंस शीट निकालने वाले थे। आज हम कौन से क्वेश्चन पढ़ने लगे हैं? जिनमें हमें पी एन एल भी बनाना है और बैलेंस शीट भी बनानी है, दोनों काम करने हैं। आइए, तो हमें पी एन एल भी बनाना है, बैलेंस शीट भी बनानी है। अब पी एन एल हम वर्टिकल फॉर्मेट पे बना सकते हैं, इनकम स्टेटमेंट वाले फॉर्मेट पे, ठीक है ना। साथ साथ ही बना देते हैं, एक काम करते हैं अपनी ना जगह बचाते हैं, ऐसे एक बीच में लाइन डाल देते हैं, एक तरफ इनकम स्टेटमेंट बना देंगे यानी पी एन एल स्टेटमेंट, एक तरफ बैलेंस शीट बना देंगे। और एफ एम में हम बैलेंस शीट टी शेप की बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है हमें। और एक हम बना देंगे पी एन एल, ठीक है जी।
चलिए वर्किंग नोट पे स्टार्टिंग करते हैं। आइए मेरे साथ नीचे आ जाइए। Working note number one, order wise चलेंगे। बुक वैल्यू पर शेयर है चालीस रुपये, यानी बैलेंस शीट के अकॉर्डिंग बुक वैल्यू पर शेयर चालीस रुपये है। तो अभी मुझे इसकी कोई यूटिलाइजेशन दिखाई नहीं दे रही, पर जब भी दिखाई देगी हम इसको यूज़ करेंगे, इसलिए हमने वर्किंग नोट लिखकर छोड़ दिया है कि चालीस रुपये की बुक वैल्यू है हमारे शेयर की। ठीक है, अब वो कहता है वेरिएबल कॉस्ट इज सिक्सटी परसेंट। तो देखो उसने हमें ये बात बता दी वेरिएबल कॉस्ट सिक्सटी परसेंट है, तो यानी हमें एक बात तो समझ आ गई कि जब भी हम सेल्स ढूंढ लेंगे उसमें से लेस करेंगे वेरिएबल कॉस्ट तो वो सिक्सटी परसेंट होगी, यानी इससे हमें पता चल गया कि हमारी पीवी रेशियो फोर्टी परसेंट होगी। बोलिए आपको ये बात समझ आ गई मैंने क्या कहा? यानी हमें ये बात अच्छे से समझ आ गई कि हमारी कंट्रीब्यूशन फोर्टी परसेंट होगी। आप मेरे साथ साथ चल रहे हो कि नहीं? जल्दी से बताओ सब लोग, क्या मेरे साथ साथ चल रहे हैं? बिल्कुल, गुड। तो हमने ये पॉइंट लिख लिया, ये पॉइंट लिख लिया। एवरेज कलेक्शन पीरियड थर्टी डेज है, एवरेज कलेक्शन पीरियड, तो इसे हम वर्किंग नोट नंबर टू में लिखेंगे। Average collection period is thirty days. तो उसका मतलब क्या होता है? उसका मतलब होता है three sixty upon D T R, debtor turnover ratio. तो डेटर टर्नओवर रेशियो हमारी कितनी आ गई? ट्वेल्व टाइम्स। और इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है credit sales upon average debtors is equal to twelve time. बोलिए ये बात भी क्लियर हो गई सबको? इतना क्लियर चल रहा है, राइट? प्राची ने पूछा कि क्या सर हमारे मॉक टेस्ट होंगे? बिल्कुल बेटा, मैं मॉक टेस्ट लेता हूँ और मैं मॉक टेस्ट चेक करके भी देता हूँ, तो जो आपका मॉक टेस्ट होगा वो मैं चेक भी करूँगा बैच के अंदर। देखिए अर्पित पूछते हैं क्या बुक वैल्यू फेस वैल्यू होती है? नहीं बेटे, बुक वैल्यू और फेस वैल्यू ज़रूरी नहीं है बराबर हो, they can be different. Book value का मतलब होता है बैलेंस शीट में जितनी equity share holder funds divided by number of shares. अब इक्विटी शेयर होल्डर फंड में इक्विटी भी आती है, प्लस रिजर्व्स भी आते हैं, प्लस सरप्लस भी आते हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं फिर हम। अब वो हमें कहता है फाइनेंशियल लिवरेज। अब एक बात बताओ, फाइनेंशियल लिवरेज में E B I T upon E B T बोल रहा है वो, तो खुद ही बोल रहा है E B I T upon E B T. सुनिए, E B I T upon E B T, और वो कितना है? टू पॉइंट टू। तो अगर इन दोनों में से एक भी मिल गया तो दूसरे को हम निकाल सकते हैं।
या हमें इंटरेस्ट मिल गया तो भी हम इन दोनों को सॉल्व कर सकते हैं। देखेंगे अगर आगे चल के हमें डेट पता हुई, अगर नहीं पता होगी तो इसकी हेल्प से डेट निकलेगी। आगे चलते हैं। अब वो कहता है earning per share is rupees ten. देखो ईच ऑफ रुपीज़ टेन, ये बात पता चल गई कि हर एक शेयर भी दस रुपये का है, यानी हमें बैलेंस शीट में ये पता चल गया कि जो इक्विटी शेयर कैपिटल है ना वो दस रुपये वाली होगी। मुझे अभी नंबर ऑफ शेयर्स नहीं पता, लेकिन ये पता है कि हर एक शेयर दस रुपये का है। मुझे अभी नंबर ऑफ शेयर्स नहीं पता, लेकिन ये पता है कि हर एक शेयर दस रुपये का है और ईपीएस दस रुपये की है। तो वर्किंग नोट नंबर फोर, क्या सर सारे वर्किंग नोट बनाने ज़रूरी है? भाई मैं तो मानता हूँ ऐसे बना लिया करो। ईपीएस दस रुपये, तो बेटा ईपीएस का मतलब क्या होता है? E A E S upon number of shares. तो मुझे ई ए ई एस पता लग सकता है अगर नंबर ऑफ शेयर्स पता हो, अगर नंबर ऑफ शेयर्स पता लगेंगे तो ई ए ई एस पता लगेगा, वरना ई ए ई एस पता लगेगा तो नंबर ऑफ शेयर्स पता लग जाएंगे। आप मेरे साथ साथ लिख रहे हो बिल्कुल। चलिए अब आते हैं current asset to stock, current asset upon stock कितना है, ये हमारे काम आने वाला है बहुत जल्दी। करंट एसेट टू स्टॉक की रेशियो कितनी है बेटे? थ्री इस टू टू है या थ्री पॉइंट टू है? थ्री इस टू टू है, यानी करंट एसेट थ्री है तो स्टॉक टू है। इस तक अब हम बहुत जल्दी पहुंचने वाले हैं। एसिड टेस्ट रेशियो, बेटा एसिड टेस्ट रेशियो का मतलब पता है आपको क्या होता है? इन एब्सेंस ऑफ इंफॉर्मेशन हम एसिड टेस्ट रेशियो को क्या लेते हैं बताइए? Quick asset upon current liability, ये मानते हैं हम। और अगर ये वन है तो इसका मतलब quick asset upon current liability one है। ठीक है जी। स्टॉक टर्नओवर रेशियो फाइव है। स्टॉक टर्नओवर, स्टॉक टर्नओवर का मतलब क्या होता है इन जनरल केसेस? बोलिए। स्टॉक टर्नओवर रेशियो का मतलब होता है sir C O G S by average stock, और वो आपके लिए फाइव है। तो अब मुझे इन दोनों में से कोई भी एक मिल जाएगा तो मैं दूसरा निकाल सकता हूँ। ठीक है। अब वो कहता है total liability to net worth two point seven five. वो कहता है total liability to net worth is two point seven five. बोलिए ये बात भी क्लियर है आपको? <clears throat> बहुत ही बढ़िया। अच्छा ये एट्थ था वर्किंग नोट। आगे देखते हैं working note number nine. Long term loan interest बारह परसेंट है, यानी इंटरेस्ट का रेट बारह परसेंट। चलो इसका कोई वर्किंग नोट बनाने की जरूरत नहीं है, बाद में देखेंगे। Net profit to sales ten percent, यानी नेट प्रॉफिट टू सेल्स की जो रेशियो है वो टेन परसेंट है। ठीक है, अब वो कहता है current ratio is three, working note number ten, current ratio is equal to current asset upon current liability is equal to three by one. फिर वो कहता है net working capital is ten lakh, बस मिल गया हिंट हमें। अच्छा एक बात बताओ, यहाँ पे current asset is equal to three time current liability होगा, ठीक है। अब एक बात बताइए, वर्किंग कैपिटल क्या होती है? वर्किंग कैपिटल होती है current asset minus current liability, वो टेन लाख है तो three time C L minus C L, तो यानी ten lakh is equal to two time C L, two से डिवाइड कर दो तो five lakh is equal to C L. क्या सब बच्चों को ये समझ आ गया? ये अभी तक देख रहे हो पूरे क्वेश्चन में हमें पहला क्लू मिला है। पूरे क्वेश्चन में उसने एक ही तो वैल्यू दी है दस लाख की, और तो कहीं वैल्यू दी नहीं। उस एक दस लाख से हमने सी एल निकाल लिया। यहां तक क्लियर हो गया? जल्दी से मुझे रिस्पॉन्ड कर दो सब लोग, चैट पे भी यस लिख दो अगर समझ आ गया तो, है ना। बस अब करंट लाइबिलिटी से हम बैकवर्ड चलना स्टार्ट करेंगे। पहले एक पॉइंट और रहता है वो भी मैं लिख दूँ, वर्किंग नोट नंबर इलेवन। सर आपके इस फॉर्मेट से बहुत बड़ा हो जाता है क्वेश्चन, ग्यारह ग्यारह वर्किंग नोट बनाने में। बेटा ईमानदारी से बताऊं, एक ही बारी में क्वेश्चन हो भी जाता है, चार बार क्वेश्चन नहीं पढ़ना पड़ता, गलती होने का चांस नहीं होता। अभी आपको ऐसा लग रहा है क्योंकि आप अभी पहली बार प्रैक्टिस कर रहे हो इससे, अगर आप इससे पंद्रह बीस क्वेश्चन कर लोगे ना, आपको ये आसान लगने लग जाएगा। ट्रस्ट मी, आपको यही आसान लगने लग जाएगा, ठीक है। तो लास्ट एक वर्किंग नोट हमारा रहता था फिक्स्ड एसेट टर्नओवर। देखो टू टर्नओवर नहीं है, क्या लिखा है? फिक्स्ड एसेट टर्नओवर। एक बात हो, फिक्स्ड एसेट टू टर्नओवर लिखा होता तो फॉर्मूला बदल जाता, और फिक्स्ड एसेट टर्नओवर लिखा होता तो बदल जाता। तो फिक्स्ड एसेट टर्नओवर है वन पॉइंट टू, तो फिक्स्ड एसेट टर्नओवर उसका मतलब है कि नीचे फिक्स्ड एसेट आएगा, ऊपर सेल आएगा और उसका आंसर होगा वन पॉइंट टू। तो बस अब हमें इससे सेल मिल जाएगी, ठीक है जी। चलिए, तो हमें करंट लाइबिलिटी पता है, आप करंट लाइबिलिटी कहाँ कहाँ रख सकते हो बताओ। ये वर्किंग नोट नंबर टेन में से निकाला है हमने। करंट लाइबिलिटी यहाँ रख सकते हैं, तो one is equal to quick asset by पाँच लाख, तो पाँच lakh is equal to quick asset, और ये हमने वर्किंग नोट नंबर टेन से उठा के लाए थे। ऐसे ही अब वो कहता है कि करंट एसेट बताओ, तो करंट एसेट यहीं पे तीन गुना आ जाएंगे। Current asset is equal to three time C L यानी पंद्रह लाख, तो करंट एसेट भी पता है हमें, तो हमें करंट एसेट भी पता है, करंट लाइबिलिटी भी पता है। जब दो चीज़ें पता चल गई बैलेंस शीट में रख दो, जो जो आता रहेगा। आयुष क्या करना चाहिए हमेशा? बैलेंस शीट में सजा देना चाहिए। वेरी गुड। तो पाँच लाख पंद्रह लाख जल्दी से बैलेंस शीट में रख दो। तो मैं एक काम करता हूँ, करंट लाइबिलिटी का टोटल फाइव लाख बाहर लिख देता हूँ और करंट एसेट का टोटल पंद्रह लाख भी बाहर लिख देता हूँ, आउटर कॉलम में लिख दिया मैंने। गुड। अब एक बात बताओ, अगर मुझे करंट एसेट ऑलरेडी पंद्रह लाख का पता है, स्टॉक नहीं पता, तो स्टॉक कितने का आ जाएगा?
तो इसे सॉल्व कर लो, दस लाख का आ जाएगा। तो स्टॉक हो गया दस लाख का और quick asset, other quick asset हो गए फाइव लाख के, तो ये दोनों भी बैलेंस शीट में रख सकते हैं, है ना। हमें स्टॉक पता लग गया दस लाख का है, तो मुझे एक बात बताइए, इधर हम स्टॉक कितने का लिख सकते हैं, दस लाख का, और बाकी के क्विक एसेट पाँच लाख के, हमें ये बात भी पता है। ठीक है जी, कोई दिक्कत तो नहीं है, absolutely no doubt till now. हाँ, क्विक एसेट माइनस, मतलब अगर आप ये भी कर सकते थे कि current asset minus stock equal to quick asset लिख के भी निकाल सकते थे, बिल्कुल निकाल सकते थे। ठीक है जी, बोलिए यहाँ तक की बातचीत आपको समझ आ रही है हमने क्या कहा? एब्सोल्युटली। अब देखो, अब ना क्वेश्चन की रूह को पकड़ो। क्वेश्चन ने हमें एसेट तो दे दिए, ओह पेंसिल चार्ज नहीं है, एक मिनट रुको, कर देते हैं अभी क्या अभी। हाँ जी, एक मिनट, जब तक पेंसिल चार्ज हो जाए तब तक बातचीत कर लेते हैं, क्वेश्चन के बारे में ओवरव्यू ले लेते हैं। ठीक है, अभी तक क्वेश्चन में हमने क्या क्या निकाल लिया, करंट एसेट निकाल ली, करंट लाइबिलिटी निकाल ली। हमें दोनों के, हमें अपनी एसेट साइड की अगर हम बात करें तो पंद्रह लाख के करंट एसेट पता है, लेकिन लेकिन हमें क्या नहीं पता, अभी तक भी बैलेंस शीट का टोटल नहीं पता, अभी तक भी हमें बैलेंस शीट का टोटल नहीं पता। हमें वेरिएबल कॉस्ट पता है, बुक वैल्यू पर शेयर पता है, यानी एक शेयर की बुक वैल्यू क्या होती है। ठीक है जी, क्वेश्चन में हमें स्टॉक निकल चुका है, अगर हम चाहें तो स्टॉक दस लाख रुपए का हमें पता ही है ऑलरेडी, और बस और तो कुछ नहीं पता। हाँ, स्टॉक पता है तो उससे सी ओ जी एस आ जाएगा हमारे पास। बताओ स्टॉक से सी ओ जी एस कैसे आ जाएगा, सोचो बेटा। अगर हमें इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो पता है, आप इधर देखो, ये वाली रेशियो देखो, अगर मुझे स्टॉक ऑलरेडी दस लाख का पता है तो मुझे सी ओ जी एस कितना पता लग जाएगा, सोच के बताओ। ठीक है जी, बताओ ज़रा जल्दी से। यूट्यूब पे निखिल गुप्ता जी आए हैं, कह रहे हैं हमारे कॉस्टिंग के 57 आए हैं। वेरी गुड बेटा Nikhil, congratulation, I am very happy to hear about your marks, very good. तो देखो भैया, सी ओ जी एस आ गया पचास लाख रुपए का। सी ओ जी एस कितने का आ जाएगा? जब तक मेरी पेंसिल चार्ज हो रही है आप मुझे गाइड करते जाओ जल्दी जल्दी, बताओ सी ओ जी एस समझ आ गया? अच्छा ठीक है। अब अगर मुझे सी ओ जी एस पता है तो मुझे ये भी पता चल गया कि मेरे इसकी हेल्प से, सी ओ जी एस की हेल्प से हम यहाँ पे पहुँच सकते हैं। हमें ये बताया गया है कि जो हमारी वेरिएबल खर्चे हैं वो फोर्टी परसेंट है, लेकिन हमारे फिक्स्ड खर्चे कितने ये नहीं पता अपने को भी। तो इसकी हेल्प से हम अगर मान लो, अगर मैं एस टी आर को सेल वाला मान लूँ तो सेल पचास लाख की हो जाएगी। चेक करो क्या इस क्वेश्चन में हमें ग्रॉस प्रॉफिट की परसेंटेज दी हुई है।
क्या इस क्वेश्चन में हमें ग्रॉस प्रॉफिट की परसेंटेज दी हुई है? बोलो हाँ या ना। पीके बोलते हैं कि सर कि आप क्वेश्चन का ब्रीफ दे दो क्योंकि मैंने अभी अभी ज्वाइन किया है। बेटा अगर अभी अभी ज्वाइन किया तो फंस जाएंगे आप, क्योंकि मैंने बहुत लंबा क्वेश्चन ऑलरेडी करा दिया है। अब इतनी देर अगर मैं दोबारा कराऊंगा तो बहुत लोगों का वेस्ट होगा। आप प्लीज़ वीडियो को दोबारा से देख लो। मेरी बात को ज़रा ध्यान से समझो सब लोग। सीओजीएस मैं तब ले सकता हूँ जब मेरे पास किसी भी तरीके से ग्रॉस प्रॉफिट की कोई इन्फॉर्मेशन हो, पर क्या इस क्वेश्चन में ग्रॉस प्रॉफिट की इन्फॉर्मेशन है? नहीं है। तो मैं क्या करूँ, क्या मैं इसे सेल मान लूँ? क्योंकि सेल मान, मैंने आपको एक हिंट दिया था, याद करो जब मैंने फॉर्मूला पढ़ाया था तो मैंने क्या बताया था, मैंने बोला था कि सीओजीएस तब ले सकते हो अगर उसके बारे में कोई जानकारी हो, अगर ना जानकारी हो तो आखिर ऑप्शन होता है सेल लेना। तो इस क्वेश्चन में मैं जानबूझ के आपको फंसा रहा हूँ, सुन लो मेरी बात। मैं एक क्वेश्चन हो सकता है दस मिनट का क्वेश्चन पंद्रह मिनट में करा रहा हूँ, लेकिन मैं आपको वो कॉन्सेप्ट दे रहा हूँ जो आप एग्जाम में जहाँ फंसोगे, ताकि आप एग्जाम के वक्त ना फंसो। मेरी इस बात को समझना बेटा, सब लोग सुनो। इधर बताओ, अगर मैं आपको ये कहूँ कि मैं सीओजीएस लेता हूँ तो मैं सॉल्व नहीं कर सकता, आप सीओजीएस को काट दो, सेल लिख दो। तो एक बात तो अगर मैं बोलूँ सेल और मैं नीचे लिखूँ दस लाख, और ये दस लाख कौन से वर्किंग नोट से आया बेटे, ये भी बताओ। सर ये वर्किंग नोट नंबर फाइव से निकल के आया है, तो इक्वल टू फाइव, तो आपके पास सेल्स कितनी आ जाएगी? सेल्स आ जाएगी फिफ्टी लैक्स। सेल्स कितने की आ जाएगी? फिफ्टी लाख। और कौन से वर्किंग नोट में आ जाएगी? वर्किंग नोट सेवन। कितने बच्चों को यहाँ तक समझ आ गया? Raise hands. चैट पे जो बैठे हैं वो येस लिख दो, जिनके जिनके कैमराज ऑन नहीं है वो येस लिख दो। वेरी गुड जसलीन कौर, ठीक कह रहे हो आप। सेल ले लिया हमने पचास लाख। तो अब देखो सेल से हम कहाँ कहाँ पहुँच जाएंगे। सुनो, अगर हम मान के चलते हैं कि हमारी पचास लाख रुपए की सेल है, जिसमें से वेरिएबल कॉस्ट हमारी तीस लाख रुपए है, तो हमारी हमारी कॉन्ट्रीब्यूशन कितनी हुई? ट्वेंटी लैक्स। बोलिए ये बात भी समझ आ गई आपको? गुड, परफेक्ट परफेक्ट कि आप लोगों को यहाँ तक की बातचीत समझ आ गई है। परफेक्ट। भावना आपको समझ आ रहा है बेटे? बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। हाँ जी, चलिए अब हम आगे देखते हैं। अब हमें सेल पता है तो उससे हमें क्या क्या और मिल सकता है, सोचो। आपको सेल पता है, सेल से आप नेट प्रॉफिट निकाल सकते हो। इधर बताओ नेट प्रॉफिट कितना होगा आपके पास अगर सेल्स ऑलरेडी आपको पचास लाख की पता है तो आपके पास नेट प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट किसे कहते हैं जानते हो आप? प्रॉफिट आफ्टर टैक्स को नेट प्रॉफिट बोलते हैं। नेट प्रॉफिट किसे बोलते हैं? प्रॉफिट आफ्टर टैक्स को बोलते हैं, पी ए टी को या ई ए टी को। तो ई ए टी कितना हो गया? पाँच लाख। अब एक बात, अगर आपको ई ए टी पता है, आपके पास लिवरेज ऑलरेडी गिवन थी, टैक्स रेट कितना था इस क्वेश्चन में? मैं टैक्स रेट था क्या बताना मुझे एक बार जरा जल्दी से।
टैक्स रेट था नहीं था, देखना एक बार क्वेश्चन को। अच्छा लिखा हुआ है क्वेश्चन ने इग्नोर टैक्स, क्वेश्चन ने क्या लिखा हुआ है? इग्नोर टैक्स। बेटा इग्नोर टैक्स मतलब टैक्स वाला पॉइंट आएगा ही नहीं, तो जो ई ए टी है वही ई बी टी भी होगा। आप ये बताओ, ये वर्किंग नोट नंबर नाइन आपको समझ आया? सबको समझ आ गया वर्किंग नोट नंबर नाइन? तो वर्किंग नोट नंबर नाइन में हमने ई ए टी निकाल लिया। अब ई ए टी जितना है वही ई बी टी भी होगा, बताओ क्यों? इधर ही लिख देता हूं, चलो ऐसे लिखो, E A T will be equal to E B T as tax ignored in question, as tax ignored in question, क्योंकि इस क्वेश्चन में हमें टैक्स को इग्नोर करना है। मैं रिपीट कर रहा हूं बेटा, क्योंकि इस क्वेश्चन में हमें टैक्स को इग्नोर करना है, क्योंकि इस क्वेश्चन में हमें टैक्स को इग्नोर करना है, इसीलिए हम ईबीटी ईएटी को इक्वल मान सकते हैं। कितने बच्चे यहां तक बिल्कुल मेरे साथ चल रहे हैं, बिल्कुल और हंड्रेड परसेंट समझते हुए चल रहे हैं, जल्दी से बता दो। मैं पहले ही आपको बता दूं, ये अबव एवरेज वाला क्वेश्चन है, ये दस मार्क वाला क्वेश्चन है और एग्जामिनेशन लेवल से थोड़ा सा बड़ा है। एग्जाम में इतना भारी इतना भारी नहीं आता, बट अगर आपने ये कर लिया, ऐसे दो चार क्वेश्चन कर लिए, तो you can be confident कि आप एग्जाम मैनेज कर पाएंगे इजीली। बोलिए समझ आ गई बात? शाबाश। तो आपने ईबीटी निकाल लिया। अब एक बात बताओ, अगर आपको ईबीटी पता है, कौन से वर्किंग नोट में थे बेटा हम? पाँच लाख आया था, तो आप मुझे ये वर्किंग नोट नंबर कहाँ से लिया था याद दिलाओ? ग्यारह से नहीं, नाइन से। अच्छा, कुछ बच्चे ना ये वर्किंग नोट नंबर नहीं लिखते हैं, पता है वो कब फंसेंगे? जब रिवीजन करेंगे, उन्हें समझ ही नहीं आएगा उन्होंने क्वेश्चन कैसे किया था पहली बारी में। तो ईबीआईटी आ जाएगा ग्यारह लाख का। आप ये देख रहे हो कितनी कम इंफॉर्मेशन से क्वेश्चन बचते बचते कहाँ तक पहुंच रहा है। आप ये नोटिस कर पा रहे हो क्वेश्चन बचते बचते कहाँ से कहाँ तक पहुंच रहा है। ईबीआईटी आ गया ग्यारह लाख। ईबीआईटी क्या होता है? Earning before interest and tax. अब सुनो मेरी बात, कॉपी कर लिया इतना सम्यक? कॉपी कर लिया सबने? युक्ति, आकाश, आयुष, उज्जवल, गुड। तो एक बात बताओ, हम कंट्रीब्यूशन में से क्या माइनस करते हैं? फिक्स्ड कॉस्ट। फॉर्मेट बना देते हैं पूरा, जो नहीं होगा उसे इग्नोर कर देंगे। फिर आता है ईबीआईटी, ईबीआईटी में से लेस कर देते हैं इंटरेस्ट, इंटरेस्ट के बाद आ जाता है ईबीटी, ईबीटी में से माइनस कर देते हैं टैक्स, लेकिन इस क्वेश्चन में टैक्स तो है ही नहीं, तो आ जाता है अर्निंग आफ्टर टैक्स। ठीक है जी। अब एक बात बताइए, हमें अर्निंग आफ्टर टैक्स भी पता है कि पाँच लाख है, ये भी हमें वर्किंग नोट नंबर नाइन से पता लगा था, ये ज़ीरो है तो ये भी पाँच लाख होगा, ये भी हमें वर्किंग नोट नंबर नाइन से पता लगा है, और ये ग्यारह लाख है, और ये हमें कहाँ से पता लगा था? वर्किंग नोट नंबर थ्री से। ये हमें वर्किंग नोट नंबर थ्री से पता लगा है। मैं ना एक फुल फुल फिगर्स ही लिख देता हूँ इसकी, यानी ये ग्यारह लाख है, यानी ये पाँच लाख है, यानी ये भी पाँच लाख है। क्या आप यहाँ तक मेरे साथ हैं? हाँ, अब इंटरेस्ट भी आ जाएगा बैलेंसिंग फिगर से। बताओ, ये बैलेंसिंग फिगर से इंटरेस्ट आ जाएगा इन दोनों की हेल्प से। कितने का इंटरेस्ट है बेटा? यानी सिक्स लाख का इंटरेस्ट है। अब इंटरेस्ट पता है तो आप डेट पता लगा सकते हो बेटा। एक बात बताओ, अगर आपको इंटरेस्ट पता है तो आप डेट पता लगा सकते हो रिवर्स वर्किंग से, क्योंकि इंटरेस्ट का रेट पता था आपको बारह परसेंट। गुड, शाबाश। तो एक वर्किंग नोट हमें और बना देना चाहिए क्योंकि हमें इंटरेस्ट रेट पता था। बताइए जी, वर्किंग नोट नंबर ट्वेल्व क्या कहता है? Debt into बारह percent is equal to interest, और हमें इंटरेस्ट ऑलरेडी छः लाख का पता है, तो क्या किसी ने डेट का अमाउंट कैलकुलेट किया था बेटे? बोलिए ज़रा, डेट का अमाउंट कितना निकाल लिया था आप लोगों ने? कोई कह रहा है साठ लाख, कोई कह रहा है पचास लाख। बेटे पचास आएगा वैसे मेरे हिसाब से तो, पचास ही लॉजिकल है जब डिवाइड करते हो ना पॉइंट वन टू से, तो डेट की वैल्यू फिफ्टी लैक्स आनी चाहिए। कोई सिक्सटी लैक्स जो कह रहे हैं बेटा, उनका हो सकता है कोई एस्टिमेशन में एरर हो। डेट आ गया वर्किंग नोट नंबर बारह से, वर्किंग नोट नंबर बारह से पचास लाख। तो इधर सुनो, अब आप इधर डेट लिखो, डेट बारह परसेंट वाली, वो भी पचास लाख की। क्या यहां तक भी क्लियर है? मैं भगा नहीं रहा हूं बेटा क्वेश्चन को, मैं चाहता हूं आप समझें। कितने बच्चे साथ साथ समझ पा रहे हैं पूरा? बहुत ही बढ़िया। चलिए और आगे बढ़ते हैं। अच्छा एक बात और, फिक्स कॉस्ट बैलेंसिंग फिगर से आ जाएगी, ये नाइन लैक्स की आ जाएगी। ये हमें पता नहीं थी पहले, लेकिन अब ये बैलेंसिंग फिगर से आएगी। वैसे चाहिए नहीं चाहिए वो एक अलग बात है, बट हमें ये भी हमें पता लग गई। बोलिए इतनी बातें क्लियर है? चलो आगे देखते हैं। अब एक बार ना वर्किंग नोट्स को ज़रा इवेल्युएट करते हैं कि हम कहाँ तक पहुँच चुके हैं। एक बात बताओ, अगर मुझे क्रेडिट, अगर मुझे सेल्स पता है तो मैं उसी को क्रेडिट सेल मान सकता हूँ बेटा? इन एब्सेंस ऑफ इंफॉर्मेशन मैं अपनी सेल को क्रेडिट सेल मान सकता हूँ? बोलिए हाँ या ना। तो अगर मैं इसे पचास लाख को अपनी क्रेडिट सेल मान लेता हूँ तो मैं एवरेज डेटर्स से डेटर्स निकाल सकता हूँ फिर। बेटे डेटर्स कितने आ जाएंगी आपकी, बताना बेटे। 50 लैक्स को डिवाइड करो ज़रा, कितनी फिगर आ जाती है आपके पास, कुछ एक अजीब सी फिगर आ जाएगी। कितनी आई? 416667। मैंने आपकी कैलकुलेशन में भरोसा नहीं कर रहा, इसलिए मैं खुद ही जो वैल्यू कैलकुलेटेड है, प्री कैलकुलेटेड है इंस्टीट्यूट द्वारा, वो यूज़ कर रहा हूँ। 416667। तो ये डेटर है हमारे, तो यहाँ पे मैं डेटर्स लिख सकता हूँ 416667। ठीक है जी, परफेक्ट परफेक्ट। चलिए अब आगे वर्किंग नोट ना पैक करना स्टार्ट करते हैं। हमने ये वाला पैकअप कर दिया, ये वाला वर्किंग नोट पैकअप कर दिया। E A E S number of shares की भी हमने बात नहीं करी है, अभी इस पर हम बात करेंगे। हमने वर्किंग नोट नंबर 5 पैक कर दिया, 10 पैक, 6 पैक कर दिया, 7 पैकअप कर दिया। अच्छा एक बात हो, total liability to net worth, अब वो कहता है टोटल लाइबिलिटी जो है और उसकी और नेटवर्थ की जो आपस की रेशियो है वो हमें दिया जा रहा है क्वेश्चन के अंदर। अब एक बात बताओ, अभी तक हमें लाइबिलिटीज़ कितने की पता है? बोलिए जी, अभी तक हमें लाइबिलिटीज़ कितने की पता है? 55 लाख की। अगर मैं मान के चलूँ कि यहाँ पे टोटल लाइबिलिटी का मतलब है टोटल एक्सटर्नल लाइबिलिटी, मैंने क्या कहा था? नहीं देखो खुशी, यहाँ पे मैं यही समझा रहा हूँ बेटे, यही फिसलेगा बच्चा। जो खुशी ने कहा ना, खुशी ने कहा कि इससे हमें टोटल लाइबिलिटी पता लग जाएंगी, यही फिसलेगा बच्चा, वो यही चाहता है यहीं पे फिसले। मैं एक बारी वापस लेके चलता हूँ, मैंने इस क्वेश्चन को स्टार्टिंग से पहले एक बात बोली थी कि अगर क्वेश्चन में आ जाए कि टोटल लाइबिलिटी 2 करोड़ की है तो वो टोटल ऑफ लाइबिलिटी साइड मानोगे या टोटल ऑफ लाइबिलिटी मानोगे? बेटा रुक जाओ जरा, एक बारी अपने आप को रीसेट करो सब लोग। अब ये जो मैं कहने वाला हूँ ये बड़ा टिपिकल बात है, क्योंकि इसी के, इसी पे बहुत बच्चों के बहुत सारे एग्जामिनेशन में मार्क्स कटते हैं। सुनो, अगर क्वेश्चन कह रहा है कि टोटल डेट है 2 करोड़, सुन लो मेरे बेटे, अगर मान लो कि हमें टोटल डेट 2 करोड़ पता है तो वो total debt total of liability side मानोगे या टोटल ऑफ लाइबिलिटीज मानोगे? उत्कर्ष, दोनों बातों में क्या अंतर है समझ आ रहा है बेटा? टोटल ऑफ लाइबिलिटी साइड और टोटल लाइबिलिटी दोनों में अंतर है। टोटल लाइबिलिटी का मतलब है बाहर वालों को कितना पैसा देना है, long term debt short term debt दोनों को ऐड करो तो टोटल लाइबिलिटी आती है। But total of liability side अगर मानो, टोटल ऑफ लाइबिलिटी साइड मानो तो बात अलग बदलती है। अब मैंने आपको एक लेकिन बात बोली थी जब ये मैंने क्वेश्चन स्टार्ट किया था, उससे पहले मैंने आपके सामने एक प्रॉब्लम रेज की थी और मैंने आपको क्या उसका उपाय बताया था। मैंने कहा था कि इन एब्सेंस ऑफ इंफॉर्मेशन हम यूजुअली, इंस्टीट्यूट यूजुअली मान लेता है कि जब टोटल लाइबिलिटी का मतलब है ये दोनों, टोटल ऑफ लायबिलिटी साइड नहीं मानता, टोटल लायबिलिटी मतलब टोटल एक्सटर्नल लायबिलिटी मानता है। क्या मानता है? ठीक है, अभी तक मैंने उसे यूज ही नहीं किया। आयुष पूछ रहा है कि sir book value of share का मतलब यूज नहीं आ रहा, मैंने अभी तक यूज किया ही नहीं उसे। मैंने कहाँ यूज किया भाई, अभी तक यूज किया ही नहीं है दोस्त। करूंगा, देखो इस वर्किंग नोट पे कुछ लिखा है मैंने अभी नहीं, तो नींद से जागो मोहन प्यारे। मैंने कहा, मैंने यूज ही नहीं किया, कैसे आप मुझे कह रहा है, मुझे कह रहा है कि मेरे को समझ नहीं आ रहा है। भाई समझ तो तब आएगा तब समझाऊंगा आप। हाँ ये सवाल हो सकता है कि सर मुझे बुक वैल्यू का मतलब ही नहीं पता, वो भी मैं बताऊंगा फिर, वो अलग सवाल है। ठीक है, हाँ ठीक है अमन, चलिए लिखते हैं। अब हम बचे हैं इस पे, इस पे यहां पे टोटल लायबिलिटी को नीचे ऊपर एक नोट लिखो, वी अज्यूम, ऐसे लिखो, we assume it to be total external liability, we assume it to be total external liability. Sir काहे? बेटा एक बात बताओ, आप इससे करने से ना आपका क्वेश्चन स्मूथ होता है, और इंस्टीट्यूट भी यही मानता है। इंस्टीट्यूट कहता है जब भी कोई क्वेश्चन कहे टोटल लायबिलिटी, आज के बाद ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूं, मेरे साथ साथ बोलो, जहां भी बैठे हो एक बार जरा जोर जोर की बोलो, ठीक है जी। क्वेश्चन कहता है कि जब भी हमें लाइबिलिटीज दी जाती हैं हम उन्हें टोटल लाइबिलिटी मान सकते हैं। मतलब टोटल, टोटल लाइबिलिटी का मतलब है एक्सटर्नल लाइबिलिटी। टोटल लाइबिलिटी का मतलब क्या है? एक्सटर्नल लाइबिलिटी। टोटल लाइबिलिटी का मतलब क्या है? एक्सटर्नल लाइबिलिटी, ठीक है जी। अच्छा एक बात और देखना, यहां पे हम एक चीज और कर सकते हैं, सेल्स की हेल्प से फिक्स एसेट डिराइव कर सकते हैं। आपको सेल पता है कितने की थी? पचास लाख की। तो बताना मुझे आप फिक्स एसेट कितने होंगे। क्या किसी बच्चे के पास फिक्स एसेट निकालने की आपने निकाली है क्या पॉसिबिलिटी? बेटे करिए जरा, fix asset divided by one point two, बताओ फोर्टी वन पॉइंट सिक्स लैक्स है ना, forty one lakh sixty six thousand six hundred and sixty seven, यही है। हम्म forty one lakh sixty six thousand six hundred sixty seven. तो ये हमारे फिक्स एसेट हैं, ये हमारे क्या हैं? फिक्स्ड एसेट्स हैं। लेकिन इस क्वेश्चन में खेल है, सुनना मेरी बातों को ध्यान से सुनना। ये पहले लिखोगे तो जो आपका क्वेश्चन है वो मैच ही नहीं करेगा, गड़बड़ है क्वेश्चन के अंदर, इनहेरेंट गड़बड़ है। क्यों? यदि मैं इसे रख देता हूं ना बैलेंस शीट में पहले, अब आप क्या करोगे, आप ये कहोगे सर मैं यहां पे फिक्स एसेट रख देता हूं, Four forty one point six seven lakh, यही रखना चाहोगे। और आप पता है क्या चाहोगे? आप चाहोगे कि सर मैं इसका टोटल से इसका टोटल से यहाँ पहुँच जाऊँ, यही पहुँचना चाहोगे, यही पहुँचना चाहोगे। आप देखना आपकी एक रेशियो बिगड़ जाएगी। मैं यही आपको समझा रहा हूँ, इस क्वेश्चन के अंदर एक इनहेरेंट फॉल्ट है और जब आएगा इसी फॉल्ट के साथ आएगा, इसी तरीके से आपने करके आना है। सुनो, अभी अभी लिखना नहीं, लिखना नहीं कुछ भी, जो मैं बोल रहा हूँ उसे सुनो। एक बात हो, इसका टोटल कितना होगा बताओ, इसका टोटल कितना होगा? करो मेरे साथ साथ कैलकुलेट करो। चलो प्लस पंद्रह तो फिफ्टी सिक्स पॉइंट सिक्स हुआ। अब एक बात हो, अगर इसका टोटल फिफ्टी सिक्स पॉइंट सिक्स है तो इसका टोटल भी फिफ्टी सिक्स पॉइंट सिक्स होना चाहिए, बट इन दोनों का टोटल ही पचपन है। तो क्या पूरी इक्विटी एक लाख की होगी, वन पॉइंट सिक्स सेवन लाख की होगी? वो तो हो नहीं सकता, यानी क्वेश्चन में गड़बड़ है। लेकिन वो गड़बड़ कैसे पता लगेगी? जब आप कर रहे होगे तभी गड़बड़ पता लगेगी। तभी मैं इस क्वेश्चन को खुद करा रहा हूँ, क्योंकि आप खुद करते तो गड़बड़ सामने आती। ठीक है जी, बोलिए मेरी बातें समझ आ रही हैं? तो सर हम क्या करें, जो मैं बोल रहा हूँ वो करो। सुनो, आपको टोटल, अभी पहले इधर तो आओ, आपको टोटल लाइबिलिटी पता है कि नहीं पता? अच्छा एक बात बताना, एक मिनट ज़रा सुनना, सुनो बेटे, जो बच्चे यहाँ पे चाचा चौधरी बन रहे थे अभी, वो ये कह रहे थे कि fifty six point six seven lakh है, नहीं fifty six point six seven lakh है सर, मैं यहाँ पे भी सर मैं मशाल लेके आगे आगे चलूँगा, विद्रोह की आग जलाऊंगा, मंगल पांडे बनूंगा, क्या करूँगा, fifty six point six seven lakh लाऊंगा, यहाँ पे क्या बनाऊंगा वन पॉइंट सिक्स सेवन लाख, तो तुम्हारे लिए इक्विटी नेटवर्थ कितनी हो गई, नेटवर्थ तुम्हारी वन पॉइंट सिक्स सेवन लाख हो गई। सुनना ज़रा, सुनना क्यों गलत है ये, ये इस बात को सुनना, तुम्हारी नेटवर्थ वन पॉइंट सिक्स सेवन लाख हो गई। अब एक बात बताओ, फिर इस रेशियो को कैसे जस्टिफाई करोगे? वन पॉइंट सिक्स सेवन लाख, ये टू पॉइंट सेवन फाइव और टोटल लाइबिलिटी, तो टोटल लाइबिलिटी मैच कैसे करेगी आपकी? टोटल लाइबिलिटी इसको इससे इंटू करो, क्या आपकी टोटल लाइबिलिटी इतनी कम है? इससे ज़्यादा तो अकेली तुम्हारी करंट लाइबिलिटी है। हाँ, जसलीन ने कहा दोनों में से एक ना एक रेशियो तो गड़बड़ है। नहीं बेटे, मैं आपको जिस तरीके से बताऊंगा उससे आपको अदर फिक्स एसेट भी मिलेंगे। इस क्वेश्चन में अदर फिक्स एसेट है, छुपे हुए फिक्स एसेट है, इसे बोलते हैं हिडन एडजस्टमेंट क्वेश्चन। ऐसे क्वेश्चंस को क्या बोलते हैं? एक मिनट रुक जाओ प्लीज, मेरी बात सुनो। सर अगर अब आपके दिल में ना डर लगने लगेगा, आपको लगेगा सर अगर ऐसा क्वेश्चन मेरे एग्जाम में आ गया मैं कैसे करूंगा। बात बिल्कुल ठीक बोल रहे हो आप, जेन्युइन बोल रहे हो। अगर आप इस क्वेश्चन को करो तो आपको अपनी गलती कैसे पता लगेगी, प्लीज सुनो एक बारी, लास्ट टाइम दोबारा सुनो। अगर एक बच्चा ये कहे कि सर मैं पहले एसेट साइड को टोटल कर देता हूँ फिफ्टी सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन, तो सर मैं यहाँ पे भी फिफ्टी सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन लिख दूंगा, तो सर ये वन पॉइंट सिक्स सेवन हो जाएगा मेरे लिए। अगर आपके लिए वन पॉइंट सिक्स सेवन हो गया तो आप एंड में इस रेशियो को मैच करके तो देखोगे कि अगर ये वन पॉइंट सिक्स सेवन है तो इसका मतलब टोटल लाइबिलिटी कितनी है? तो आपकी टोटल लाइबिलिटी आ रही है 2.25 इंटू वन पॉइंट सिक्स सेवन, तो टोटल लाइबिलिटी आ रही है सिर्फ 3.75 लैक्स। क्या इतनी कम है टोटल लाइबिलिटी? इससे ज़्यादा तो तुम्हारी करंट लाइबिलिटी है। इसका मतलब आपने कहीं ना कहीं गड़बड़ कर दी है। आपको अपनी गड़बड़ समझ आ गई? हाथ उठा लो अगर गड़बड़ समझ आ गई कि क्या गड़बड़ हो रही थी। इसीलिए अब मैं कह रहा हूँ जिस तरीके से मैं करा रहा हूँ उस तरीके को फॉलो कर लो। हाँ, तो इस यही तो मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ। एक बार जल्दी से सभी लोग बता दो ज़रा कि गड़बड़ समझ आ गई। यूट्यूब वालों ये समझ आया? ये वैसा क्वेश्चन है जिसमें इंस्टीट्यूट मानता है कि आप एक अंतर्यामी बाबा हो, आपके पास दिव्य शक्तियां हैं, आप एग्जाम हॉल में आलती पालती मार के टेबल के ऊपर बैठ के साधना में बैठ कर देखोगे, भगवान आपके सामने प्रकट होंगे और आपको बता के जाएंगे कि इस क्वेश्चन में एक अदर फिक्स्ड एसेट भी है। समझ रहे हो आप? इंस्टीट्यूट आपसे ये अपेक्षा कर रहा है, लेकिन मैं आपसे ये अपेक्षा नहीं कर रहा, मैं आपको लॉजिक से समझा रहा हूं। सुनो लॉजिक क्या है। लॉजिक ये है कि सर अगर मैं टोटल लाइबिलिटी को एक्सटर्नल लाइबिलिटी मान के 50 प्लस 5 लैक्स यानी ये डेट प्लस करंट लाइबिलिटी, तो 55 लाख को ऊपर रख दूं तो मेरी नेटवर्थ कितनी आ जाएगी? तो सर जी मेरी नेटवर्थ आ जाएगी कितनी? 20 लाख। यानी मेरी नेटवर्थ आ जाएगी 20 लाख। पहले बताओ यहां तक बातें क्लियर हो गई? अब थम्स अप करो, अब बातें क्लियर है? यानी हमें ये पता चल गया हमारी नेटवर्थ है 20 लाख। अब इधर रखो नेटवर्थ, नेटवर्थ में इक्विटी प्रेफरेंस सबका पैसा आ जाता है, वो 20 लाख है। और ये कहां से निकाल के लाए बेटा, कौन से वर्किंग नोट से? वर्किंग नोट नंबर 8। अब इसका टोटल करो, अब इसका टोटल कितना आएगा? 55 प्लस 20, 75 लाख। तो ये 75 लाख आएगा। तो अब, अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है अदर नॉन करेंट एसेट्स, ये 15 थे, 15 75 हट गए, 60 हो गए। तो बाकी के निकाल लो ज़रा, 75 माइनस 15 बचे 60, 60 में से माइनस करो 41.67, 18.33 लैक्स। यानी ये इस क्वेश्चन के अंदर खोई हुई फिगर है जो आपको खोजनी है, जिसके बारे में क्वेश्चन में कोई जानकारी नहीं है। सर ऐसा क्यों करता है इंस्टीट्यूट हमारे साथ, कम से कम क्वेश्चन तो पूरा दे। अब अगर कर दिया तो छोड़ाओगे पेपर नहीं ना, इसलिए एक क्वेश्चन ऐसा है करा रहा हूँ, ऐसा ही आएगा, आएगा तो यही फिगर्स आएंगी, इसी तरीके से गलती करेगा, इसी तरीके से आप उसे ठीक करके आओगे।
ये एक्चुअल में ना, ये पता किस तरीके का क्वेश्चन है, ये, अ, बेसिक फाइनेंशियल ऑडिट का क्वेश्चन है। फाइनेंशियल ऑडिट का मतलब है कि कंपनी की आधी अधूरी इन्फॉर्मेशन आपके पास होती है, आप ऑडिट करके पता लगाते हो कि इनके कितने एसेट गायब कर रखे हैं इन्होंने। ये वो पैसा है जो इस कंपनी ने गायब कर रखा होगा कहीं। जब आप फाइनेंशियल ऑडिट सीखोगे ना, फ्यूचर में फॉरेंसिक ऑडिट सीखोगे, आप रिवर्स कैलकुलेशन ऑफ फाइनेंशियल सीखोगे, तब आप ये सब समझोगे कि ये क्या हो रहा है। ठीक है जी, सुनो दोबारा सुनते हैं, दोबारा सुनो पहले मेरे साथ। क्वेश्चन था, तो देखो फॉर्मूला था total liability by net worth is equal to 2.75। दोबारा सुन लो, total liability by net worth is equal to 2.75। हमने टोटल लाइबिलिटी किसे माना? डेट थी 50 लाख की और 5 लाख की थी करंट लाइबिलिटी। ये दोनों बातें हमें पता थी, यही दोनों एक्सटर्नल डेट होती है। एक्सटर्नल डेट का मतलब होता है जो बाहर वालों को पैसा देना है। बेटे एक्सटर्नल डेट का मतलब क्या होता है तरुण? एक्सटर्नल डेट का मतलब क्या होता है? जो पैसा हमने बाहर वालों को देना है, राइट। तो हमने बाहर वालों को ये, ये 55 लाख देना है, is equal to net worth upon net worth is equal to 2.75। तो 55 लाख से डिवाइड बाय 2.75 किया तो 20 लाख आ गया, यानी नेटवर्थ आ गई 20 लाख की, यानी इक्विटी वीक्विटी सब मिलाकर 20 लाख की है। अभी इसके अंदर बताऊंगा मैं कि क्या क्या आ सकता है, बट टोटल नेटवर्थ 20 लाख है। समय समझ आ गया आपको? चलिए तो एक बात और, इस साइड का टोटल अब हमारे पास कितना आ गया? अब हमारे पास एसेट साइड का टोटल है, पच-, सॉरी लाइबिलिटी साइड का टोटल है 75 लाख, तो एसेट साइड का टोटल भी 75 लाख आएगा। लेकिन हमें 15 लाख पता है और 41.67 लाख पता है, तो बल-, बैलेंसिंग फिगर ये है। तो ये एक्चुअली में एक बैलेंसिंग फिगर है कि अदर हिडन एसेट्स हैं इनके, इस कंपनी के पास, यानी हिडन एसेट्स हैं। ठीक है, चलिए वेरी गुड, आगे पढ़ के देखते हैं फिर हम, हम कहाँ तक पहुँचे थे अभी? ओहो ये तो नीचे आ गए। कितने नोट्स हो गए थे सुनो, हमने नोट नंबर 10 निपटा दिया, 11 निपटा दिया, 12 निपटा दिया, 9 निपटा दिया, 8 निपटा दिया, 7 निपटा दिया। तो बस अब बचा कौन सा नोट है बताओ? अच्छा एक ये ईपीएस का बताया है, इससे हम नंबर ऑफ शेयर्स पता लगा सकते हैं। एक बात बताओ, ई ए ई एस कितना है? इधर सुनो, ई ए टी जो होता है इसमें से प्रेफरेंस डिविडेंड माइनस होना होता है, जो कि इस क्वेश्चन में 0 है, तो जो बचेगा वो ई ए ई एस होगा। तो इस क्वेश्चन में ई ए ई एस भी 5 लाख का है। इस क्वेश्चन में ई ए ई एस कितना है? 5 लाख। बोलो समझ आ रहा है? ई ए ई एस 5 लाख का है, तो अगर क्वेश्चन में ई ए ई एस 5 लाख का है तो यहाँ पे हम 5 लाख लिख सकते हैं। तो बताओ नंबर ऑफ शेयर्स कितने आएंगे?
पचास हज़ार शेयर है और हर एक शेयर दस रुपये का है, और हर एक शेयर कितने रुपए का है, दस रुपये का। तो शेयर की इक्विटी शेयर कैपिटल कितनी है, पाँच लाख, क्योंकि देखो पचास हज़ार शेयर है, हर एक शेयर दस रुपये का था, हर एक शेयर कितने रुपए का था, दस रुपये का। तो पचास हज़ार की इक्विटी शेयर, पचास हज़ार के नंबर ऑफ शेयर्स थे। ये कॉपी कर लिया तो बताओ मैं आगे चलूँ, कॉपी कर लिया नंबर ऑफ शेयर्स निकाल लिया ना, गुड। तो बेटा अगर मैं आपको ये बोलता हूँ कि नंबर ऑफ शेयर्स, इधर सुनो, इक्विटी शेयर कैपिटल है पचास हज़ार शेयर्स दस रुपये वाले, तो पाँच लाख के शेयर्स हैं, तो इसका मतलब बाकी का पैसा रिजर्व्स एंड सरप्लस में होगा पंद्रह लाख। ये बैलेंसिंग फिगर है क्योंकि इन दोनों को टोटल करके बीस लाख आना चाहिए, इन दोनों को टोटल करके बीस लाख आना चाहिए। अब मैं अंत में आयुष का डाउट लूँगा कि बुक वैल्यू मुझे समझ नहीं आ रही, वो भाई समझाएगा, टेंशन नहीं। पर पहले बताओ बाकी पूरा क्वेश्चन समझ आ गया? हाँ, इसकी बैलेंसिंग फिगर भी लिखनी है, अदर करेंट एसेट या कैश जो भी बोलो इसे, तो इसका नाम क्या, इसमें बेटा बैलेंसिंग फिगर क्या आएगी इसकी बताना, एट ट्रिपल थ्री नहीं एट थ्री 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 थ्री, ये भी बैलेंसिंग फिगर है क्योंकि टोटल पंद्रह लाख के करेंट एसेट थे। ये अब हमारा फाइनल आंसर है जो हम एग्जाम में प्रेजेंट करेंगे। मैं भी बुक वैल्यू समझाऊंगा जो कि आयुष समझना चाहता है और बाकी बच्चे भी समझना चाहते हैं, पर पहले मुझे ये बताओ कैसा लगा, कैसा लगा, मज़ा आया कि नहीं आया? अभी अभी इस क्वेश्चन से पहले क्या था, तुम बन रहे थे चाचा चौधरी और तुम्हें लग रहा था दुनिया में मेरा राज है, मेरा दिमाग कंप्यूटर से भी तेज चलता है, ऐसे ऐसे भाव के साथ आप लोग रेशियो चैप्टर को हल्के में लेना स्टार्ट हो गए थे। इसलिए मैंने कहा बेटा आओ ज़रा गाड़ी कोने पे लगाओ, ज़रा चालान काटे। बोलो बेटे बातचीत समझ आई आपको मैंने क्या कहा? हाँ, कह रहा है बहुत मज़ा आया, एक कह रहा है पूरा हिल गया मैं। <laughs> हाँ, ऐसे लग नहीं रहा था बीच बीच में क्वेश्चन कि ऐसे नहीं लग रहा था वक्त बदल गए, हालात बदल गए। बेटा ऋतिक देखो, ऋतिक पता है बच्चों के अंदर से ना अकाउंटिंग निकल नहीं रही, मतलब पता है उनकी इतनी डीप अंदर तक अकाउंटिंग बस चुकी है ना। कह रहा सर उन्होंने पीएनएल अकाउंट मांगा है, आपने पीएनएल स्टेटमेंट बना दिया है। और भाई ये अकाउंटिंग का एग्जाम नहीं है, ये एफएम का एग्जाम है, एफएम में तो कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। हाँ एक, लेकिन एक वादा मुझे पक्का करो, आज ही ये क्वेश्चन दोबारा खुद से कर लोगे, एक बार खुद करोगे ये क्वेश्चन, क्योंकि जब आप खुद करोगे ना आपका कॉन्फिडेंस लेवल बूस्ट होगा, आपको समझ आएगा कि हाँ क्या करना है। हाँ जज्बात बदल दिए। हाँ एक बात बहुत अच्छी बोली राघवेंद्र ने, एक स्टूडेंट है राघवेंद्र, इन, ये यूट्यूब पे पढ़ रहे हैं, इन्होंने पता है क्या बोला? तो राघवेंद्र कह रहा है कि sir this question teaches humbleness. बड़ी सोचने वाली बात है भाई, अगर मैं स्पष्ट शब्दों में बोलूँ औकात याद दिला दी क्वेश्चन ने हमें।
हम्बलनेस ला दी ना हमें, हम हम चौधरी बन रहे थे, हमें लग रहा था हमें तो सब आता है। उसने कहा बेटा इधर आ। और लेकिन वैसे मैं एक बात बोलूँ, मैं इस क्वेश्चन से ना खुश नहीं हूँ। ये कोई बात हुई, तुम बच्चों के साथ हाइड एंड सीक खेल रहे हो। बच्चे को बेचारे को इतना सा पता है fix asset plus current asset total side asset आ जाती है, तुम उसमें बीच में एक अपनी टांग अड़ा रहे हो कि नहीं जी अदर नॉन करंट एसेट भी होंगे। अब आप मुझसे पूछो कि अदर नॉन करंट एसेट कौन से होते हैं, वैसे ये लॉजिकल नहीं है, ये एग्जाम के लिए नहीं है, बट मैं आपके दिमाग को शांत करने के लिए, ठंडा करने के लिए ज़रूर बता देता हूँ कि हम ऐसी अकाउंटिंग कब करते हैं, हम ऐसी अकाउंटिंग तब करते हैं जब हमें कंपनी में कोई शक होता है कि पैसा गायब हुआ है। अब सोचो सोचो आप एक फाइनेंशियल ऑडिटर होते और आप इस कंपनी की ये बैलेंस शीट रिवर्स कैलकुलेशन से कर रहे होते और आपको इस एसेट के बारे में कोई हिंट नहीं मिलता, तो आप बाकी सारी रेशियो से कंप्यूट करके आते कि इस कंपनी में अट्ठारह लाख तैंतीस हज़ार करोड़, अठारह लाख एटीन पॉइंट थ्री थ्री लाख गड़बड़ हुई है, गायब किया गया या तो पैसा, या तो इसकी इन्वेस्टमेंट्स दिखाओ कि आपने कहीं इन्वेस्ट कर रखा है पैसा कंपनी ने, वरना ये पैसा गायब हुआ है, क्योंकि आपकी लाइबिलिटी साइड हैवी है, एसेट साइड कम है, तो ये फिगर मिसिंग है। यानी हम जब अपनी रिपोर्ट लिखते तो हम लिखते हैं कि इस कंपनी के पास 18.33 लाख की कोई भी इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है, इसका मतलब डायरेक्टर्स ने पैसा गायब किया है। आपको समझ आया मैंने क्या कहा? अर्पित गुप्ता कह रहे हैं पीएनएल कहाँ तक दिखाना होता है, यहीं तक दिखाना होता है बेटा, ई आई एस के बाद क्या दिखाओगे, यहाँ तक बहुत है। अच्छा, अब बात होती है सर बुक वैल्यू बताओ, हमें बुक वैल्यू ना पता। गुड, आयुष ने बोला कि मुझे बुक वैल्यू का मतलब ही नहीं पता। तो सुनो बेटे, ये एक अलग कॉन्सेप्ट नोट है, लिखना चाहो लिखो, नहीं लिखना चाहो मत लिखो, आपकी इच्छा है। कॉन्सेप्ट नोट की बुक वैल्यू किसे कहते हैं, बुक वैल्यू क्या है, ऐसे भी लिख सकते हो, शेयर की बुक वैल्यू क्या है। एक बात तो, जब आप बैलेंस शीट बनाते हो तो आप बहुत कुछ लिखते हो, इक्विटी शेयर कैपिटल लिखते हो, जैसे पचास हज़ार शेयर हैं आपके पास दस दस रुपये वाले, तो पाँच लाख रुपए की इक्विटी शेयर कैपिटल है। फिर आप इसकी रिजर्व्स एंड सरप्लस लिखते हो, फिर आप इसका पीएनएल लिखते हो, कोई और रिजर्व पड़ा हो किसी भी तरीके का, किसी भी नाम का, सिक्योरिटी प्रीमियम पड़ा हो, कोई किसी भी नेचर का आपका कुछ भी और पैसा पड़ा हो, वो सब भी आप प्रेजेंट करते हो। मानो वो सब मिला के पंद्रह लाख है। तो मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं कि कंपनी के हर शेयर की बैलेंस शीट के अकॉर्डिंग क्या वैल्यू है? ठीक है जी, मेरी बात को समझो। तो इक्विटी शेयर होल्डर फंड्स कितने हैं बताओ आप मुझे, बुक वैल्यू क्या होगी? बुक वैल्यू होगी equity share holder funds divided by number of equity shares.
Divide by number of equity share. तो इस कंपनी में कितनी थी इक्विटी शेयर होल्डर फंड? पाँच लाख प्लस पंद्रह लाख यानी बीस लाख। नंबर ऑफ शेयर्स कितने थे? पचास हज़ार। तो बताओ बेटे बुक वैल्यू पर शेयर क्या हुई? बताओ बुक वैल्यू पर शेयर क्या हुई? चालीस रुपये। क्या ये बातें क्लियर हो गई? क्या ये बातें क्लियर हो गई? अच्छा, तो यानी बुक वैल्यू का मतलब सर ये होता है कि इक्विटी का जितना भी पैसा हमारे पास है, चाहे वो इक्विटी शेयर कैपिटल का हो, चाहे आ, उनके रिजर्व्स हो, उनके सरप्लस हो, उनकी सिक्योरिटी प्रीमियम हो, उनके नाम का कोई भी पैसा, वो सब ऐड करो, divide by number of share करो, तो एक शेयर की बुक के अकॉर्डिंग वैल्यू आ जाती है, बैलेंस शीट के अकॉर्डिंग वैल्यू आ जाती है। जरूरी नहीं है कि मार्केट में सेम प्राइस हो बेटा। ये शेयर हम कह रहे हैं कि हमारे अकॉर्डिंग चालीस रुपये का हो सकता है, बैलेंस शीट मार्केट में इसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा हो या हो सकता है बहुत कम हो, हमें नहीं पता, लेकिन इसे हम बोलते हैं बुक वैल्यू। बोलो बात क्लियर है? समझ आ गया? अच्छा एक बात बताऊं, अगर आप समझदार होते ना तो आप इस अप्रोच से भी क्वेश्चन को सही कर देते, गलत ना करते। बताओ मैं क्वेश्चन में ना एक और तरीके से क्वेश्चन के सही आंसर तक पहुंचने के लिए हिंट था, कितने बच्चों को समझ आया? क्वेश्चन ने बुक वैल्यू चालीस रुपये दी हुई थी। अब सुनो मेरी बात, अब जो मैं बोल रहा हूँ ज़रा बड़ी बड़ी टिपिकल बात है, बहुत बहुत टिपिकल बात है, ये कम बच्चों को समझ आएगी, लेकिन जिन्हें समझ आएगी उन्हें उन्हें लगेगा कि हाँ सर अब समझ आ गया कि क्वेश्चन ने दो बार हिंट दिए थे कि बेटा तुम इस क्वेश्चन में एसेट साइड को पहले टोटल मत करो। क्वेश्चन ने दो बार हिंट दिए थे, देखो कैसे। ये कॉपी कर लिया, बुक वैल्यू पर शेयर समझ आ गई। अब सुनो मेरी बात, देखो क्वेश्चन ने आपको बुक वैल्यू बताई थी, पर शेयर चालीस रुपये का है, इसका मतलब हमें नंबर ऑफ शेयर्स पता थे, नंबर ऑफ शेयर पचास हज़ार है, तो हमें ये बात पता चल गई थी कि चालीस रुपये इंटू पचास हज़ार यानी बीस लाख की नेटवर्थ होनी चाहिए। बोलो हाँ या ना? बीस लाख की नेटवर्थ। अगर बीस लाख की नेटवर्थ होगी तो यहाँ पे अगर आप बीस लाख की नेटवर्थ रखते और इससे मल्टीप्लाई करते तो टोटल लाइबिलिटी पचपन लाख की आती, यानी हमें समझ आ जाता कि वो एक्सटर्नल लाइबिलिटी की बात कर रहे हैं, टोटल लाइबिलिटी की बात नहीं कर रहा। क्वेश्चन की क्रॉस चेकिंग समझ आई? कितनों को समझ आई? ये मैं समझाना नहीं चाहता था बट मैंने फिर भी बता दिया आपको, क्योंकि इसमें डबल टाइम स्पेंड हो रहा है हमारा वरना क्वेश्चन पे। कितने बच्चों को समझ आ गया? कूल। तो मुझे लगता है अब आप कम से कम अब गलती नहीं करोगे जब घर पे करोगे, नहीं करोगे ना अफरोज? चलिए सर एक और क्वेश्चन ऐसा ही हो जाए, कोई तड़कता फड़कता हुआ सा एकदम ऐसी जो जिया में आग लगा दे हमारे, है ना? बोलो दिल हो रहा है नहीं हो रहा?
अब आपका दिल कह रहा है कि सर मुझे ना कराओ एग्जाम वाले क्वेश्चन, ये बच्चे बच्चे वाले छोड़ो, अब एकदम लेटेस्ट कोई एग्जाम वगैरह क्वेश्चन कराओ हमें, कोई ऐसे जो हाल फिलहाल में एक दो साल पहले मैं कभी आए हूँ, ताकि अपन को पता तो लगे कि एग्ज़ाम में क्या चल रहा है आजकल। पता चला मैं कुछ और पढ़ रहा हूँ, एग्ज़ाम कुछ और पढ़ रहा है। बात भी सही है भाई तुम्हारी। तो आ जाओ फिर तुम्हें एग्ज़ाम ले चलते हैं कि दो चार अटैम्प्ट पहले कोई क्वेश्चन वोश्चन आया हो जिसको उठा के हम करा देते हैं। एक बार ये देखो, ये ना जुलाई 2021 के एग्जाम में था। वैसे मैं कराना नहीं चाहता क्योंकि सेम ऐसा क्वेश्चन मैंने लास्ट क्लास करा दिया था। अब बस ये क्वेश्चन को देख लो, आपको लगता है कि ऐसा क्वेश्चन हमने कल किया था, आप कर लोगे इसे? सिर्फ येस बोल दो और नो बोल दो। नो बोलोगे तो मैं करा दूंगा, येस बोलोगे तो मैं नहीं कराऊंगा। हाँ, ऐसा किया था ना हमने, याद है जुलाई 2021 के जैसा? बेटा ये प्रैक्टिस शीट में पेज नंबर 3.6 पे है, प्रैक्टिस शीट में पेज नंबर 3.6 पे है। पहुंच चुके हो आप सिमरन? बेटा जी रही अपनी ज़िंदगी कि नहीं? बढ़िया से पढ़ाई कर करके। ऐसा मजाक करते रहते होंगे स्कूल में भी आपके बच्चे, जो आसपास के जान पहचान के लोग होंगे कि नहीं? आपका नाम ही इतना फेमस हो गया ना मूवी से। ठीक है, चलिए बेटा एक आधा क्वेश्चन अपन और पढ़ाएगा पहले। एक ये क्वेश्चन मैं दिखाना चाहता हूँ आपको, क्वेश्चन नंबर 17 है तो पुराना लेकिन क्वेश्चन में दम है। देखिए इसके थ्रू मैं कुछ फॉर्मूलाज भी पढ़ाऊंगा आपको। क्वेश्चन नंबर 17 प्रैक्टिस शीट नवंबर 2020 के एग्जाम में आया था। Total asset employed, total asset लगे हैं 10 लाख रुपए के, डायरेक्ट कॉस्ट है 5,50,000 रुपए की, अदर ऑपरेटिंग कॉस्ट है 90,000 रुपए की, goods are sold to the customer at 150% of direct cost, मतलब जो हमारी सेल प्राइस है वो 150% ऑफ डायरेक्ट कॉस्ट होती है। तो सेल प्राइस समझ आ गई आपको? अब ये पता है कैसा क्वेश्चन है, ये बड़ा बिखरा हुआ क्वेश्चन है, इसके अंदर कोई जानकारी नहीं दी हुई, आपको जानकारी वीव करनी पड़ेगी, ऐसा क्वेश्चन है। 50% of the asset being finance by borrowed capital, यानी जो टोटल कैप जो एसेट है उसमें से आधा पैसा लोन से लिया जो अठा-, जो 8% के रेट पे है, और टैक्स का रेट है 30%। अब वो कह रहे हैं नेट प्रॉफिट मार्जिन निकालो, रिटर्न ऑन एसेट निकालो, एसेट टर्नओवर निकालो, रिटर्न ऑन ओनर्स इक्विटी निकालो। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, पता है क्यों? मेरी बात को समझना, ये ना आपके कॉन्सेप्ट को चेक करने वाला क्वेश्चन है। जब ऐसा क्वेश्चन आता है ना तो मैं बड़ा खुश होता हूँ।
ऐसे क्वेश्चन में हमारा बच्चा बढ़िया क्वेश्चन करके आता है। जो इस बच्चे ने कॉन्सेप्चुअल नॉलेज ली होगी वो कराएगा, जिसने कॉन्सेप्चुअल नॉलेज नहीं ली होगी वो फंस जाएगा। देखो क्या है क्वेश्चन में, सुनो मैं एक एक करके आपको ये सारी बातें समझाता हूँ। वो कहता है टोटल एसेट। अब मैं कैसे सोचता हूँ मैं आपको वो वो तरीका दे देता हूँ, अगर आपको ठीक लगेगा तो आप उसे फॉलो करना। सुनो अभी रुक जाओ, अभी कुछ भी मत लिखो, कुछ भी मत लिखो, मैं टाइम दे दूंगा लिखने का, रुक जाओ। क्वेश्चन आपको कहता है टोटल एसेट एम्प्लॉयड दस लाख। तो हमने एक काम किया, हमने सॉल्यूशन नंबर सत्रह पी एस, पी एस मतलब प्रैक्टिस शीट लिखा। हमें निकालनी है चार चीज़ें, तो हमने थोड़ी जगह छोड़ दी, नीचे वर्किंग नोट पे आ गए। मैं पता है हमेशा क्या करता हूँ, मैं ना अपने दिमाग में हमेशा बैलेंस शीट और इनकम स्टेटमेंट बना ही लेता हूँ। सर इससे क्या फ़ायदा होता है? इससे पता है क्या होता है, बड़ा ना क्वेश्चन स्मूथ हो जाता है। आप चेक करना मेरे साथ, आपको क्वेश्चन स्मूथ लगने लग जाएगा जैसे ही आप मेरी वाला ये तरीका फॉलो करोगे कि एक फर्जी सी बैलेंस शीट बना लो और एक फर्जी सी इनकम स्टेटमेंट बना लो छोटी सी। देखो सुन लो सुन लो सुन लो, क्वेश्चन ने कहा टोटल एसेट एम्प्लॉयड दस लाख, तो हमें पता चल गया यानी टोटल एसेट एम्प्लॉयड दस लाख। जब टोटल एसेट एम्प्लॉयड दस लाख है तो टोटल लाइबिलिटी भी दस लाख होगी। बोलो ये बात क्लियर हो गई? कितने लोगों के दिमाग में यहां तक बात आ गई थी? गुड। डायरेक्ट कॉस्ट साढ़े पाँच लाख, यानी direct cost five lakh fifty thousand, income statement में लिख दी हमने, ठीक है ना। बहुत ही बढ़िया। एक काम करते हैं, इसे ना सेकेंड लाइन में लिखते हैं। सुनिए, अच्छा अभी कॉपी मत करो ना, मैं कह रहा हूँ दो मिनट दे दूंगा लिखने के लिए बेटा, अभी पहले समझ लो, समझ तो लो। अदर ऑपरेटिंग कॉस्ट, बाकी के खर्चे नब्बे हज़ार, इसे भी एक लाइन नीचे लिख चलते हैं, ठीक है। लेकिन ये अदर ऑपरेटिंग कॉस्ट है, ऑपरेटिंग कॉस्ट समझ आती है ना, नीचे आती है, ठीक है। अब वो कहता है goods are sold to customer at one fifty percent of direct cost, यानी जितनी भी डायरेक्ट कॉस्ट होती है इससे वन फिफ्टी परसेंट सेल है, तो देखो इसी से वन फिफ्टी परसेंट सेल्स है। बेटे करियो ज़रा, पाँच लाख पचास हज़ार का one fifty percent, eighty two lakh नहीं eight lakh twenty five thousand. अब इसे इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दो तो आपके पास ग्रॉस प्रॉफिट आ जाएगा टू लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड। इसे इसमें से माइनस कर दो तो ई बी I T आ जाएगी, या फिर आप इसे ऐसे कह सकते हो प्रॉफिट बिफोर टैक्स आ जाएगा, क्योंकि और तो कुछ है नहीं, ऑपरेटिंग प्रॉफिट आ जाएगा।
अब समझ आ रहा है स्टेटमेंट पढ़ने का फ़ायदा क्या होता है? आपके माइंड में बहुत कंफर्ट आने लग जाता है, आपको एक एक चीज़ समझ आने लग जाती है। कितने बच्चों को यहाँ तक सब समझ आ रहा है? बोलो बेटे, आ रहा है? शाबाश, आगे पढ़ो फिर। 50% of the asset being finance by borrowed capital. बेटा आधा पैसा बोरोड कैपिटल से लाए हैं, तो ये जो एसेट है ना, इसमें एसेट में से आधा पैसा डेट से लिया हुआ है 5 लाख का, और वो भी एट द रेट कितने परसेंट पे? 8% पे, यानी debt at the rate of 8% है। इससे एक बात और समझ आ गई कि जब डेट इशू की हुई है तो इसमें से इंटरेस्ट भी पे करना पड़ेगा। ऑपरेटिंग प्रॉफिट EBIT होता है बेटे, ऑपरेटिंग प्रॉफिट क्या होता है? EBIT। तो EBIT में से इंटरेस्ट भी दे-, देना पड़ेगा, कितना? 8% ऑफ 5 लाख। बताइए बेटा कितना वो? 40,000 अर्निंग बिफोर टैक्स, तो 1,45,000 हो गया। कितने बच्चे यहाँ तक बिल्कुल मेरे साथ चल रहे हैं, मतलब समझ आ रहा है, अभी कॉपी नहीं कर रहे क्योंकि मैंने मना किया हुआ है, बट समझ आ रहा है पूरा। गुड, यही मैं चाहता था, यही मैं चाहता था कि आपको पूरी बात समझ आए। टैक्स रेट इज 30%, अब इसमें से टैक्स माइनस कर दो 30%, 145,000 का 0.3, 43,500। अब इसमें और तो कुछ है नहीं, तो जो बचेगा वो EAT ही, अ, earning available to equity share holders हो जाएगा, क्योंकि प्रेफरेंस डिविडेंड तो है नहीं। तो 1,01,500, 1,01,500। बोलिए ये भी क्लियर हो गया? कूल है, बहुत ही बढ़िया। अब बोलो भैया, अच्छा एक बात बताओ, अगर ये पता लग गया, लाइबिलिटी पता है, तो हमें नेटवर्थ भी पता चल जाएगी, इक्विटी भी पता लग जाएगी। बोलिए ये बात भी पता लग गई। अब आप सब निकाल सकते हो, अब सिर्फ फॉर्मूले लगाने और आंसर निकालने हैं। लेकिन ये जो काम था ना, इसमें अगर आपने एक भी गड़बड़ करी तो सब कुछ खराब हो जाएगा क्वेश्चन का। अगर आपने एक भी जगह गड़बड़ करी ना इस पूरी स्टेटमेंट में तो खराब हो जाएगा। पहले इतना कॉपी करो, चलो जल्दी से इतना कॉपी करो और मुझे बताओ कि इतना समझ आया। मैं हट जाऊँ बीच में से, मैं बीच में आ रहा हूँ। अच्छा चलो मैं अपना कैमरा थोड़ी देर के लिए बंद कर लेता हूँ, आप तब तक जल्दी से इतना नोट कर लो। ये लो मैं फुल स्क्रीन कर देता हूँ और आप नोट करो, एकदम फास्ट स्पीड पे नोट करो, एकदम फास्ट स्पीड पे।
जैसे ही हो जाएगा मुझे यस लिख के भेज देना ताकि मैं फिर इसे डिस्कस कर सकूँ आपके साथ। क्वेश्चन नंबर भी बताऊँ बेटा, सेवनटीन्थ था। जल्दी करिए, जल्दी कर लिया बेटा आपने? अच्छा ठीक है। एक बच्चा कह रहा है कि सर मुझे अब, अ, जो ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस है वो समझ नहीं आए। बेटा मुझे लगता है आपने ना फर्स्ट क्लास अटेंड नहीं की होगी जिस दिन मैंने इनकम स्टेटमेंट समझाई थी। बाकी सब लोगों को इनकम स्टेटमेंट याद है क्या होती है? मैंने क्या बताया था बताओ इनकम स्टेटमेंट में? मैंने ऐसे लिख लिख के दिखाया था एक दिन आपको, सेल्स, सेल्स में से सी ओ जी एस माइनस हो जाती है, ग्रॉस प्रॉफिट आ जाती है, ग्रॉस प्रॉफिट में ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस माइनस हो जाते हैं, ऑपरेटिंग इनकम ऐड हो जाती है, तो फिर क्या आ जाती है ऑपरेटिंग प्रॉफिट। फिर ऑपरेटिंग प्रॉफिट को ई बी I T कहते हैं, फिर उसके आगे नॉर्मली क्वेश्चन करना स्टार्ट कर देते हैं। सबको याद आ रहा है ये? तो वही तो किया है बेटा मैंने, सेल दिखाई, डायरेक्ट एक्सपेंस होते हैं सी ओ जी एस। डायरेक्ट एक्सपेंसेस किसे कहते हैं? डायरेक्ट कॉस्ट क्या होती है? सी ओ जी एस होती है, यानी सामान बनाने का मुख्य खर्चा, मुख्य खर्चा मतलब डायरेक्ट कॉस्ट। आज आपने एक नया वर्ड सीख लिया कि अगर वो क्वेश्चन में सी ओ जी एस नहीं दे तो उसे डायरेक्ट कॉस्ट भी कह सकता है। क्या बोल सकता है उसे? Direct cost. लिख लो डायरेक्ट कॉस्ट के ऊपर लिख लो कि वो सी ओ जी एस हो सकती है। तो हमने सी ओ जी एस माइनस करी, जी पी आ गया, जी पी में से अदर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस माइनस किए, ऑपरेटिंग प्रॉफिट आ गया, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मतलब ई बी I T आ गया, उसमें से इंटरेस्ट माइनस किया, उसमें से टैक्स माइनस किया, अब हम ई ए टी पे आ गए, ई ए टी को ई ए ई एस बोल देते हैं। चलिए बेटा कॉपी कर लिया? हाँ बिल्कुल ठीक कह रहे हो, मैंने एक दिन ऐसे समझाया था कि ये नज़र लगाने वाला प्रॉफिट होता है और ये असली प्रॉफिट होता है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट। याद आई बात? चलिए फिर मैं आप आ जाता हूँ, मैं स्क्रीन पे आ जाऊँ वापस। अब तो लिख लिया आपने, चलिए फिर बहुत ही बढ़िया। आइए अब हम क्वेश्चन करते हैं। मांग क्या रहा है? बोल रहे जी नेट प्रॉफिट मार्जिन। बताओ नेट प्रॉफिट मार्जिन क्या होता है? First part net profit margin बताएंगे बेटा क्या होती है? Profit after tax upon sales. तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कितना था? ई ए टी एक लाख एक हज़ार पाँच सौ। तो आप लिखिए मेरे साथ, एक लाख एक हज़ार पाँच सौ divide by sales was eight lakh twenty five thousand into hundred. बेटा बताना कितना हो रहा है, तब तक मैं बी पार्ट सॉल्व करके आता हूँ। बी पार्ट था रिटर्न ऑन एसेट। बेटा रिटर्न ऑन एसेट मतलब कितना प्रॉफिट आपने कमाया रिटर्न एसेट पे।
यानी एसेट्स पे कितना प्रॉफिट कमाया है, तो profit after tax upon asset. आपने कितना रुपया कमाया था बताना। अच्छा, इधर ना मैं एक चीज़ और समझाना चाहूँगा इसी, इसी के थ्रू। मैंने अभी तक आर ओ ए का फॉर्मूला नहीं बताया था आपको, याद है? मैंने आर ओ ए का फॉर्मूला रोका हुआ था, आज के दिन के लिए रोका हुआ था कि क्वेश्चन के साथ पढ़ाऊंगा। सुनो, अब कुछ लोग इसे निकालते हैं P A T profit after tax के अकॉर्डिंग, बताना कितना आ रहा है। इसे कुछ लोग ऐसे भी निकालते हैं, 185 था ना, टैक्स रेट कितनी थी बेटे? 35%, 30%। अब ज़रा सुनना, सब लोग सुनना, एक बार काम करता हूँ मैं ना, बाकी सब भी लिखवा देता हूँ, फिर एंड में इन दोनों को समझाता हूँ रिटर्न ऑन एसेट क्यों ऐसा किया है। सी पार्ट क्या थी बेटे? सी पार्ट निकालना कौन सा था? एसेट टर्नओवर। बेटे एसेट टर्नओवर का फॉर्मूला याद है आपको? ये कैसे निकलेगी? सेल्स बाय एसेट। आपकी सेल थी 825,000 और एसेट थी 10 लाख की, है ना? कितना आ जाएगा? 0.825 times. D part, return on owners equity, मतलब रिटर्न ऑन इक्विटी, उसका मतलब आएगा E A E S upon equity. Equity का पैसा अपने को पहले ही पता था, और एक लाख एक हज़ार पाँच सौ, एक लाख एक हज़ार पाँच सौ अपॉन पाँच लाख कितना आ रहा है? 20.30% बता रहे हैं बच्चे, एक बार रीचेक कर लेना ठीक बोल रहे हैं कि नहीं। तो अब आर ओ ए के सिवा आपको सब कुछ समझ आ रहा है, आर ओ ए के सिवा।
आयुष मैंने कहा मैंने आर ओ ए भी समझाना है बेटे, आप आर ओ ए को छोड़कर बताइए क्या बाकी सब कुछ समझ आ गया? शिवानी का कहना है कि net profit margin twenty sorry twelve point thirty आ रहा है। मैं आशा करता हूँ कि आप ठीक बता रहे हैं बेटे। अर्पित ने कहा कि सर करंट लाइबिलिटी नहीं आएंगी इस बैलेंस शीट में। अब है नहीं तो बेटा कहाँ से लाऊं, ज़मीन खोद के निकाल लाऊं? बेटे क्वेश्चन की रिस्पेक्ट करनी है, जब क्वेश्चन में नहीं है तो नहीं है, क्या करोगे? जब कोई हिंट ही नहीं है क्वेश्चन में करंट लाइबिलिटी का, तो जिसका हिंट नहीं है उसे इग्नोर करना पड़ेगा। उसे कहाँ से निकाल के लाऊं? आप ही खुद ही मुझे बताओ कि मैं उसे कहाँ से निकाल के लाऊं जब वो उसके बारे में उसने कोई हिंट ही नहीं दे रखा। अरे एक बच्चा कह रहा है रिटर्न ऑन एसेट आ रहा है ten point one five percent, मैंने कैलकुलेट नहीं किया। अ, चलो जो भी आएगा निकाल लोगे ना। एक बच्चा कह रहा है ten point one five percent आ रहा है, एक बच्चा कह रहा है कि सेकंड फार्मूला से twelve point nine five percent आ रहा है। बच्चे कह रहे हैं हम इसे निकाल लेंगे, आप बस कॉन्सेप्ट समझा दो हमें। बोलिए आइए। ऋतिक कह रहे हैं एक बारी बैलेंस शीट दिखाओ। ये कॉपी कर लिया आपने? बताओ मुन्ना। चलो फिर बैलेंस शीट भी देख लो यार, कितनी बारी बताऊँ मैं, इतनी देर मैं तो बीच में से हट भी गया था कॉपी कराने के लिए। प्रभात अभी रुक जाओ, मैं अभी अभी धज्जियाँ उड़ाने आ रहा हूँ, रुको टेंशन ना लो। चले चलते हैं बेटा, अब हम आर ओ ए पढ़ने चलते हैं। आर ओ ए क्या कहता है सुनो, नोट्स पे चलो, जहाँ हमारे आर ओ ए का फॉर्मूला है वहाँ चलें। और हम नहीं, मैं ये प्रैक्टिस शीट पे था, मेन बुक पे आना पड़ेगा आर ओ ए के लिए आपको। और आर ओ ए के लिए सर हमारा पेज नंबर क्या है ज़रा जल्दी से बताओ मुझे। बस आ गया, मैं आ गया, ये रहा, ठीक है जी। अब आर ओ ए के जो फॉर्मूले हैं ना, सुनना बेटा, इसके ना अभी और भी फॉर्मूले हैं, सिर्फ ये दो फॉर्मूले नहीं है, मैनी अदर फॉर्मूलाज भी हैं। पहले तो बताओ आर ओ ए का मतलब क्या है। <clears throat> ये पेज नंबर वैसे थ्री पॉइंट सिक्स है, बट मैं अपना खुद ही लिखवाऊंगा, मतलब मैं बुक में से नहीं पढ़ाऊंगा, मैं आर ओ ए आपको समझाना चाहता हूँ, क्योंकि आप मेरे साथ लिखिए ज़रा, सभी लोग लिखिए, ठीक है जी।
देखिए ज़रा, रिटर्न ऑन एसेट्स। पहले ना मैं आपको इस फॉर्मूला को समझा देना चाहता हूँ। <clears throat> तो देखिए, मैं इस सेशन में ना आपको रिटर्न ऑन एसेट्स के फॉर्मूला की डेप्थ में लेके जाना चाहता हूँ कि रिटर्न ऑन एसेट क्या है और क्यों है और इस पर क्या-क्या हो सकता है और इसके कितने अलग-अलग तरह के फॉर्मूले आप पूरी दुनिया में देखते हो। पता है, अलग-अलग कंपनीज की बैलेंस शीट्स आप उठाओगे ना, कब अलग-अलग की फाइनेंशियल स्टेटमेंट उठाओगे तो आर ओ ए का फॉर्मूला सबने अलग-अलग यूज़ किया हुआ है। अब मैं बताता हूँ कि कैसे वो सभी सही हैं और सभी गलत भी हैं। देखो, एक लाइन तो बिल्कुल क्लियर है, इसका मतलब है कि बिजनेस ने, आप लिखना चाहो तो लिख भी सकते हो कि बिजनेस ने एसेट्स पर कितना परसेंट प्रॉफिट कमाया, बिजनेस ने एसेट्स पर कितना परसेंट प्रॉफिट कमाया। सवाल तो इतना सही है, ठीक है ना। मतलब बिजनेस ने जितने एसेट बिजनेस में इन्वेस्ट कर रखे हैं उस पर कितने परसेंट का प्रॉफिट कमाया। बोलो, ये बात समझ आती है आपको? Basic thin, basic line underlying principle तो सही है, यही है। लेकिन अब इसमें अलग-अलग लोगों के अलग-अलग मेथड हैं। सुनो, आरओए का पहला मेथड किसी ने सजेस्ट किया कि सर हमें ना प्रॉफिट आफ्टर टैक्स ले लेना चाहिए, earning after tax divided by total assets कर देना चाहिए। टोटल एसेट बोलो या एवरेज एसेट बोलो, एक ही बात है। अगर एसेट पूरे ईयर में चेंज हो रहे हो तो एवरेज लेते हैं, बट एसेट्स ले लेना चाहिए, टोटल एसेट्स, है ना। कुछ लोगों ने ये फॉर्मूला बोला। अब लेकिन इस फॉर्मूले का लोगों ने विरोध किया। क्यों किया विरोध, बताओ, बताओ लोगों ने विरोध क्यों किया? लोगों ने कहा एक बात बताओ, सुनो पहले इस लॉजिक को सुनो कि पहली बात, जब आप प्रॉफिट आफ्टर टैक्स लेते हो तो आपने इंटरेस्ट भी माइनस कर दिया, टैक्स भी माइनस कर दिया। चलो टैक्स माइनस किया वो तो ठीक है, लेकिन इंटरेस्ट क्यों माइनस किया? जो एसेट है, एसेट तो डेट के पैसे से भी खरीदा गया होगा। एक, एक बात बताओ, अब जो एसेट है, एसेट में किसका पैसा लगा होगा? लॉन्ग टर्म फंड्स लगे होंगे। यूजुअली एसेट्स में किसका पैसा लगा होता है? Long term fund. Long term funds में इक्विटी का पैसा भी लगा होता है, डेट का भी लगा होता है। तो जब डिनोमिनेटर में डेट का पैसा लगा हुआ है तो न्यूमरेटर में उसकी अर्निंग माइनस क्यों कर दी? बात तो सही है। आपको कंसेप्ट समझ आया? दिक्कत कहाँ है? मैं रिपीट कर रहा हूं, दोबारा बोल रहा हूं, दोबारा जरा ध्यान से सुनो कि क्या, क्या फंडामेंटल डिफरेंस है। एसेट जो है बेटे, एसेट का मतलब क्या होता है? एसेट का मतलब है कि कितना पैसा बिजनेस में लगा हुआ है। अब जो बिजनेस में पैसा लगा हुआ है उसमें तो डेट का पैसा भी लगा हुआ है, ठीक है, तो डेट की अर्निंग ऊपर माइनस क्यों करी? तो किसी ने कहा अच्छा ठीक है, इसका एक देखो इस फॉर्मूला की गलती क्या है, ये लिखवा भी देता हूँ, मैं हिंदी में लिख रहा हूँ। इस फॉर्मूला में एक मिस्टेक है कि जब डिनोमिनेटर में एसेट लिए हैं उन एसेट्स, इस फॉर्मूला में एक मिस्टेक है कि जब डिनोमिनेटर में एसेट लिए हैं तो उन एसेट्स, मैं रिपीट करता हूँ, इस फॉर्मूला में एक मिस्टेक है कि जब डिनोमिनेटर में एसेट लिए हैं तो उन एसेट्स में डेट का पैसा भी लगा है, तो न्यूमरेटर में डेट की अर्निंग इंक्लूड क्यों नहीं की गई, इंक्लूडेड क्यों नहीं है? आपको समझ आया लोग इस फॉर्मूला को अपोज क्यों करते हैं? आपको समझ आया इन, कि लोग इस फॉर्मूला को अपोज क्यों करते हैं? बोलिए हाँ या ना। करेक्ट है, ठीक है। ये हो गया आरओए। तो इसकी जगह पे एक और फॉर्मूले का जन्म हुआ, वो फॉर्मूला हुआ कि आप ईबीआईटी ले लो, earning before interest and tax ले लो, और उसे वन माइनस टी कर दो, उसमें से टैक्स माइनस कर दो। तो इस फॉर्मूला की अच्छाई क्या है? इस फॉर्मूला में इंटरेस्ट माइनस नहीं किया। जब इंटरेस्ट माइनस नहीं किया तो यानी अगर डिनोमिनेटर में एसेट में पैसा डेट का लगा है तो न्यूमरेटर में अर्निंग भी डेट की भी आ रही है, क्योंकि ईबीआईटी में इंटरेस्ट भी आ रहा है और टैक्स माइनस कर दिया। लेकिन ये भी गलत है, क्यों? क्योंकि इसमें पूरे पे टैक्स लगा दिया। अब पूरे पे टैक्स लगाओगे तो इंटरेस्ट पे भी टैक्स लग गया, तो इंटरेस्ट पे टैक्स नहीं देना चाहिए था। इसलिए इससे बेटर फॉर्मूला क्या है? इससे बेटर फॉर्मूला ये है कि आप ई ए टी कर लो, earning after tax plus interest add back कर दो।
जैसा हमने आर ओ आई में भी किया था, याद है आपको, हमने ऐसा पहले भी एक बारी सीख चुके हैं हम ये सारी बातें। तो मल्टीपल फार्मूलाज हैं। अब आप मुझसे पूछोगे सर इंस्टीट्यूट कौन सा लगाता है वो बताओ। बेटा देखो ऐसा है, इंस्टीट्यूट है सेट एकदम, वो उनकी बेटा जिसकी लाठी उसी की भैंस, भाई जिसकी, जिसका बैट उसी की बैटिंग, सिंपल सी बात है। तो इंस्टीट्यूट कभी इससे कर देता है, कभी इससे कर देता है, कभी इससे कर देता है, मतलब खुला खेल रहे हैं भाई, कोई टेंशन नहीं ले रहे। आप समझ रहे हैं इंस्टीट्यूट की बात, मतलब इंस्टीट्यूट एकदम खुले में खेल रहा है, उसे कोई फर्क नहीं पड़ रहा वो कैसे करेगा कैसे नहीं करेगा, वो अपनी मन मर्जी चला रहा है, वो कभी ऐसा कर रहा है कभी वैसा कर रहा है, मतलब आपकी अपनी इच्छा है। बोलिए मेरी बातें समझ आती हैं आपको? इन्हें क्या कहा? वो कहता है तुमने जो करना है तुम करो, मुझे जो करना है मैं करूँगा। मेरी बातों को दोबारा सुनो। इंस्टीट्यूट कहता है ये अलग, ये अलग, ये अलग। वैसे मैंने अभी आपको जो क्वेश्चन कराया था, याद करो अभी थोड़ी देर पहले मैंने अभी आपको क्वेश्चन कराया था ना प्रैक्टिस शीट से, कौन सा नंबर था वो, खो गया वो क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर क्या था अभी वो जो कराया था प्रैक्टिस शीट का, 17 था ना प्रैक्टिस शीट का। एक बारी वापस आते हैं हम क्वेश्चन नंबर 17 पे प्रैक्टिस शीट में। हम्म। ये नवंबर 2020 का एग्ज़ाम है। अगर आप इंस्टीट्यूट में अभी भी इसके आंसर अगर पढ़े हुए हों इंस्टीट्यूट की वेबसाइट पे, आप वहाँ जाके सजेस्टेड आंसर डाउनलोड कर लेना अगर पढ़े हों तो। तो वो नवंबर 2020 का आंसर डाउनलोड करना। इंस्टीट्यूट ने इस मेथड से करके दिया था आंसर, मतलब पीएटी वाले से नहीं किया था, EBIT minus one minus T वाले से किया, जबकि ये भी गलत है। होना क्या चाहिए था? होना चाहिए था ईएटी प्लस इंटरेस्ट, सबसे लॉजिकल वो है। लेकिन भैया इंस्टीट्यूट की माया इंस्टीट्यूट ही जाने, उन्होंने इस फॉर्मूला को यूज़ किया था। बोलो आप मेरी बातें समझ पा रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ? बताओ भैया, यूट्यूब वालों तुम भी बताओ ज़रा, क्या आप मेरी बातें समझ पा रहे हो मैंने क्या कहा? हाँ बिल्कुल। एक बच्चे ने पूछा कि हम कैसे करें, मैं तो मानता हूँ कुछ ना समझ आए तीनों कराओ, ऐसी की तैसी, अगर, अगर टाइम हो ना तीनों कराओ। कितनी देर लगेगी? आधा आधा मिनट एक्स्ट्रा लगेगा भाई, तुम्हें कितनी देर लगेगी? कम से कम तुम्हें निश्चिंतता तो होगी मुझे मार्क्स मिलेंगे कि नहीं। समझ गए आप? अब एक बच्चा कह रहा है हमें भी यही करना है। अब एक बात हो, कितने क्वेश्चनों में इंस्टीट्यूट को याद कर लोगे कि उन्होंने क्या किया था? याद करके जा सकते हो इतने क्वेश्चन? बच्चे ना कभी कभी अनरियलिस्टिक बात करते हैं, कहते हैं मैं याद कर लूँगा। मुझे तो नहीं लगता बच्चा याद करके जा सकता है भाई, मेरा ऐसा मानना है याद नहीं हो सकता। करोगे भी तो भी भूल जाओगे, एग्जाम में जाके उल्टा और कंफ्यूज हो जाओगे, अंडर कॉन्फिडेंट और जाओगे, मैंने ये याद किया था कि ये याद किया था।
समझ रहे हैं आप मैंने क्या कहा? तो भैया मैं तो सिंपल बात बोलता हूँ, जहाँ कंफ्यूजन हो दोनों तरीके से करो, ठीक है। बोलो आपको मेरी बातचीत समझ आ रही है मैंने क्या कहा? मैं ना एक मिनट ज़रा देखता हूँ, अगर मेरे पास इंस्टीट्यूट का टेस्ट पेपर डाउनलोडेड हो नहीं हो तो मैं ढूंढ कर आपको अभी के अभी दिखाता हूँ ज़रा। मैं इंस्टीट्यूट की वेबसाइट पे पहुँच गया हूँ ज़रा। इंटरमीडिएट कोर्स में चले गए, एफएम के पेपर पे चले गए, सजेस्टेड आंसर पे चले गए। अरे वाह, नवंबर ट्वेंटी का पेपर पड़ा हुआ है। देख रहे, समझ रहे हो आप कहाँ से आंसर निकालते हैं? ये तो निकालते हो ना आप सब भी खुद भी बैठ के सजेस्टेड। वैसे आपको ज़रूरत नहीं है, मैं वो सब आपको करके चैप्टर वाइज सॉर्ट करके प्रैक्टिस शीट में देता हूँ। जो प्रैक्टिस शीट होती है वो, वो इन्हीं सबसे बनाई है मैंने, मैंने कोई अपने घर पे नहीं बनाई बेटे। आ जाओ जी, यही वाला था ना, पहला ही क्वेश्चन था ना अपना, एक बार चेक करना, यही तो था क्वेश्चन नंबर वन का ए पार्ट। ये मैं आपको ले आया हूँ बेटा इंस्टीट्यूट के एग्जाम पे, ये इंस्टीट्यूट का एग्जाम की एक्चुअल कॉपी है जो मैं दिखा रहा हूँ इस वक्त आपको। आप इसमें देखो इंस्टीट्यूट ने इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया है, सी इंस्टीट्यूट ने। देखिए आप समझ पा रहे हैं क्या किया उन्होंने? अच्छा, उन्होंने क्या किया, नेट प्रॉफिट भी आफ्टर टैक्स बिफोर टैक्स दोनों दिखाए हैं, बट उसकी ज़रूरत नहीं है। अच्छा सर एक बात हो, इन्होंने दो दिखाए हैं, हम एक ही कराएंगे तो मार्क्स मिलेंगे? बिल्कुल मिलेंगे बेटा। उन्होंने नेट प्रॉफिट भी आफ्टर टैक्स बिफोर टैक्स किया, मतलब मुझे समझ नहीं आता भाई कौन सी वाली भांग ले रहे हैं, कोई बहुत ही बढ़िया वाले ब्रांड ले रहे हैं बेटा जिसमें मतलब तीन चार दिन तक होश में नहीं है वो। अबे नेट प्रॉफिट कौन बिफोर टैक्स दिखाता है भाई, पूरी दुनिया नेट का मतलब ही है आफ्टर एवरीथिंग, कम से कम शब्द की तो लाज रख लो। इधर सुनो, ये नेट प्रॉफिट भी बिफोर टैक्स दिखा रहे हैं। <laughs> कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, अभी अभी छोटे हैं, अभी धीरे धीरे करके। आप रिटर्न ऑन एसेट देखो, जिसके लिए हम आए हैं वो देखो, ज़्यादा ज़्यादा नज़रें मत चलाओ। आप ये देखो रिटर्न ऑन एसेट क्या है, रिटर्न ऑन एसेट इन्होंने निकाली है E B I T into one minus T upon total asset, यानी ट्वेल्व पॉइंट नाइन फाइव। हमारे भी दो फॉर्मूले, दो आंसर आ रहे थे, उसमें से सेकंड वाला फॉर्मूला ये था, याद करो। बाकी सारे आपके मैच हो रहे थे, आप अपने आंसर एक बार रीचेक भी कर लो, पता चला तुमने कोई परसेंटेज में गलती करी हुई हो। मिल गई अपनी सारी गलतियाँ, बहुत ही बढ़िया। चलो ज़रा मैं एक बारी वापस अपनी नोटबुक पे ले चलता हूँ आपको। तो मैं आपको अपनी नोटबुक पे ले आया हूँ। I hope ये सारी बातें समझ आ रही है बेटे, एब्सोल्युटली ऑल राइट, गुड।
So now we have got the complete idea. अब हम ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट 90% फॉर्मूलाज पढ़ चुके हैं, 5 से 10% हमारे फॉर्मूलाज बचे हैं छोटे-छोटे, जो बीच-बीच में क्वेश्चनों के साथ-साथ मैं कवर कराता रहूँगा। एक आधी क्लास में अभी और लेने वाला हूँ रेशियोज़ की, और उसके बाद हम रैप अप कर देंगे। आज मैं लेकिन आपको होमवर्क भी दूंगा, ठीक है जी। पहले यूट्यूब वाले बच्चों को बाय बाय कर देते हैं जो बच्चे साथ लाइव कनेक्टेड हैं, और फिर उसके बाद आप लोगों से बातचीत करेंगे, आगे का होमवर्क वगैरह भी देंगे, ठीक है। तो यूट्यूब वालों भैया आज का साथ इतना ही। प्लीज़ आप इस चैप्टर को अच्छे से प्रिपेयर कीजिएगा, मेरी एडवाइस यही रहेगी। मैं आज तक की ही क्लासेस ओपन फॉर यूट्यूब रख रहा हूँ, क्योंकि आज के बाद से जिन्होंने क्लासेस लेनी है वो बैच के अंदर ही पढ़ना पड़ेगा। यूट्यूब पे इस चैप्टर के अब हम और लेक्चर्स नहीं प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। एक बच्चे ने कहा सर इको की डेमो लेक्चर, ऋषिका जैन, बेटा इको की मैराथन बना के दे चुका हूँ, लगभग आठ साढ़े आठ घंटे का एक मिनी कोर्स है वो, जितना लोग फास्ट ट्रैक में पढ़ाते हैं उससे ज़्यादा तो मैंने अपनी मैराथन में पढ़ा रखा है, उसे देखो। और मुझे, मैं फिर एक बात बोलता हूँ, ये डेमो वाला ना मुझे कॉन्सेप्ट ही नहीं समझ आता। डेमो का मतलब पता है क्या होता है कि आप किसी टीचर के सामने जाके बैठोगे, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, वो चैप्टर, वो, वो उस कोर्स के सबसे आसान चैप्टर के सबसे आसान 2 पेज आपको पढ़ाएंगे और ऐसा चमकाएंगे कि आपको लगेगा कि आप दीवारों पे झूम रहे हो, और लेकिन जिस दिन उनकी फीस आ जाएगी उसके बाद फिर आप चमकते फिरोगे। तो मुझे ये डेमो वाला कॉन्सेप्ट नहीं समझ आता। आप रिव्यू पे लें बेटा, जब भी क्लास लेनी हो ना किसी सीनियर के रिव्यू पे लें। कोर्स स्टार्ट कैसा हुआ that is not important, course complete कैसा हुआ, उसके बाद आपका एग्जाम कैसा हुआ that is important. मैं एक बात आप सबको बताता हूँ, मेरे से पढ़ने वाला बच्चा क्लास में मुझसे दुखी रहता है क्योंकि मैं होमवर्क देता हूँ और मैं डांटता भी हूँ और मैं खाल उतार देता हूँ बच्चे की। लेकिन एक बात बता दूँ कि जिस दिन एग्जाम हॉल से बाहर आओगे ना उस दिन मुझे अच्छा बोलोगे, बस इस प्रॉमिस से पढ़ा रहा हूँ और कुछ भी नहीं बोल रहा हूँ। आप में से कोई बच्चे अगर हमसे कॉस्टिंग पढ़े हुए हो या यूट्यूब पे जो बैठे हैं वो पढ़े हुए हो या कोई उनके दोस्त यार एफएम हमसे पढ़े हुए हो तो वो बता सकते हैं उसका रिव्यू, ठीक है जी। आज देखिए बेटा, मैं सभी यूट्यूब वाले बच्चों को एक मिनट, आप लोग भाई क्लास वाले बच्चों ज़रा 2 मिनट आराम करना, ठीक है। मैं ज़रा इन्हें चमका के फिर आ रहा हूँ आपके पास, इन्हें चमकना ही है। तो यूट्यूब वालों जी आज के लिए इतना ही। अब हम मिलेंगे आपसे, कुछ सेशंस मैं रखूँगा बाद में रिविजनरी सेशंस, लेकिन अभी से इस क्लास के बाद से और क्लासेस हम यूट्यूब पे प्रोवाइड नहीं कर पाएंगे। For all the detailed classes and for the complete fast track course you will have to, uh, join the course. Uh, course का लिंक वृंदा मैम ने ऑलरेडी आपको चैट में दे दिया है, अगर आप चाहें तो कोर्स में जा सकते हैं। आज डिस्काउंटेड प्राइसेस के लास्ट डे है, अगर आप चाहें तो सेल अवेल, अवेल करें और क्लासेस स्टार्ट करें। इको को मैं पूरा का पूरा आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहा हूँ इस फास्ट ट्रैक बैच के अंदर, ठीक है जी। और चलिए जी फिर मिलते रहेंगे, bye bye, take care, enjoy. अब मैं जा रहा हूँ अपने क्लास वाले स्टूडेंट्स के साथ बैठने, थोड़ी देर गपशप लगाएंगे और उनके डाउट्स पूछेंगे। बाय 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 यूट्यूब वालों, बाय। हाँ जी बेटा जी, I hope आज की क्लास पूरी समझ आई है आपको कम्प्लीटली, कॉम्प्रिहेंसिवली, ठीक है ना। अब मैं आपको।